हेलो व्यूअर्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस हमारे यूट्यूब चैनल में। तो हम लोग कर रहे थे प्रोजेक्ट Spring Boot और रिएक्ट के मदद से, जो कि हम लोग फ्रंट बैकएंड अभी बना रहे थे और बैकएंड में काफ़ी चीज़ हम लोग कवर कर चुके हैं। अगर आप अभी तक हमारे इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किए हैं तो डायरेक्टली आप एक्सेस कर सकते हैं। हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे इस प्लेलिस्ट का और आप एक्सेस कर सकते हैं। तो हम लोग पिछला लास्ट वीडियोज़ में कुछ देख चुके थे कि अगर कोई भी यूज़र लॉगिन करता है अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के या ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के, तो उसके पास जो डेटाबेस में जो पासवर्ड सेव होगा वो इंक्रिप्शन फॉर्म में होगा। It means it this is not a readable form, means जो भी डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर होगा वो पर्सन रीड नहीं कर पाएगा। That means those person और any person can't be read the data from database of personal data like passwords. Password is a very sensitive data, so from that any any can log in their websites. So I put the encryption here. तो गाइज ये ये था हम लोग का प्रीवियस कॉन्सेप्ट जो कि देख चुके हैं हम लोग। तो अब काफ़ी कवर हम लोग काफ़ी कुछ कवर कर चुके हैं। अब कुछ ही बैकएंड में कुछ ही चीज़ बचे हुए हैं, जैसे कि आज हम लोग कवर करेंगे कुछ यूजर आईडी। तो आज का टॉपिक जो हम लोग देखेंगे वो हमारा टॉपिक है कार्ड एंड कार्ड आइटम्स। तो ये बेसिकली क्या है डिफरेंस, तो चलिए ये समझ लेते हैं हम लोग, और इस पे फिर कोडिंग भी हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे, जो कि हमेशा के जैसा हम लोग पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं उसके बाद कोडिंग को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो आपको यहाँ पे दिखेगा क्या कि एक ShoppingCart होता है यूजर्स का, ठीक है, और एक हमारा जो होगा वो कार्ड आइटम्स होगा। तो ये हमारा कार्ड आइटम्स होगा। कार्ड आइटम्स में क्या हो सकता है, बहुत सारा प्रोडक्ट हो सकता है, जैसे कि ये यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन हो गया, ये हमारा हो गया लैपटॉप्स हो गया, ठीक है। ये हम चाहेंगे कि शेप बनाते जाएं तो ये हमारा लैपटॉप हो गया, और ऐसा ही बहुत सा प्रोडक्ट आपका हो सकता है, in the sense number of product हो सकते हैं, जैसे कि और बहुत सारा इसी तरह से कुछ बहुत सारा प्रोडक्ट हो सकते हैं, नंबर ऑफ प्रोडक्ट होगा और ऐसा ही होते जाएगा, ठीक है। तो इस केस में हमारा क्या, तो जो भी जैसे कि हमारा क्या रहेगा प्रोडक्ट है, एक हमारा प्रोडक्ट टेबल ही अलग है जहाँ पे हम बहुत सारा प्रोडक्ट को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, प्रोडक्ट टेबल है, ठीक है। तो इसमें हमारा क्या होगा, रो कॉलम मतलब सारा प्रोडक्ट है हम हमारे पास, एक प्रोडक्ट, दो प्रोडक्ट, इस टाइप में प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट को पहले यूजर क्या करेगा, पहले यूजर्स करेगा ये कि इस इस कार्ड आइटम्स में पुट करेगा, फिर कार्ड आइटम से रेफरेंस इसको मिलेगा और वो चेक कर पाएगा कितना कार्ड आइटम्स, मतलब कितना उसका आइटम्स में कितना मतलब कि कार्ड आइटम्स में कितना आइटम्स है और उसको एक आईडी जनरेट कर देगा, ठीक है। तो ये कोडिंग में हम लोग देखने वाले relationship with card and card items, and फिर यहाँ पे प्रोडक्ट भी हो सकता है। तो हम लोग सब रिलेशनशिप बनाएंगे, लेकिन अभी हम लोग बेसिकली फोकस करेंगे कि कार्ड और कार्ड आइटम में क्या रिलेशनशिप होगा। C A R T card item में क्या रिलेशनशिप होगा। उसके बाद अगर आगे हम ले जाएं तो आगे हम ये भी लिख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा एक यूजर्स होगा, जो कि यूजर्स का क्या होगा, कार्ड होगा और प्रोडक्ट, प्रोडक्ट सारा होगा। तो यहाँ पे हमारा यूजर्स भी हो सकता है, जो कि यूजर्स का कार्ड वगैरह होगा सारा कुछ। तो इस सारे के बीच में मैपिंग तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा आप ध्यान दें तो कोई दिक्कत नहीं है। बस अभी के लिए हम जो टॉपिक कवर करने वाले हैं बस ये है, बस इतना सा हम ही कवर करेंगे अभी, जो कि ये, और फिर ये रेस्ट ऑफ हम लोग, अ, नेक्स्ट फर्दर वीडियो में भी करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए चलिए हम लोग
तो चलिए शुरू करते हैं।
एस टी एस में आ जाते हैं और सबसे पहले हम कार्ड आइटम्स बना लेते हैं, फिर कार्ड का क्लास बना लेते हैं, ठीक है। तो हम आगे एस टी एस में, एक्चुअली हमारा वीडियो इसलिए नहीं आ पा रहा था क्योंकि हमारा सारा, अ, जो भी रेपोजिटरी या फिर जो भी फाइल्स था सारा डिलीट हो चुका था, तो इसी वजह से वीडियो आने में तो हमने फिर से बैठ के सारा कुछ कोडिंग किया और फिर वीडियो के अपलोड कर रहे हैं। और हाँ, एक और इन्फॉर्मेशन, अगर हमारे वीडियो से कोई भी इम्प्लीमेंटेशन कर लेता है सिक्योरिटी तक तो वो हमें प्लीज़ टैग करें, हम उनसे सोर्स कोड लेना चाहेंगे, क्योंकि हम जो बता रहे हैं वो थोड़ा सा हो सकता है डेफर से सोर्स कोड होगा मेरे में, लेकिन जो लोग मेरे से फॉलो करके बना रहे हैं तो वो तो सेम ही, उम, यूज करेंगे, तो फिर हम चाहेंगे कि वो ही हम दिखाएं ताकि अगला लोग को कंफ्यूज ना हो। तो चलिए अब हम लोग एक नया क्लास क्रिएट कर लेते हैं, जिस क्लास का नाम हम रख लेते हैं कार्ट। तो इस क्लास का नाम हम यहाँ इंटर कर लेते हैं कार्ट, और जो कि आपको भी दिख रहा होगा कि हमने क्या इंटर किया, cart class class cart class का नाम इंटर किया और यहाँ पे इंटर प्रेस कर देंगे, हमारे पास एक क्लास बन जाएगा, जिस क्लास क्या रहेगा, कार्ट क्लास रहेगा। और ये कौन सा पैकेज में हमारा ई कॉम पैकेज में हम मॉडल, मॉडल क्लास बना रहे हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। ये हमारा क्लास जो होगा वो किस टाइप का एंटिटी होगा, मॉडल में हम लोग बहुत पहले ही पढ़ चुके हैं कि ये एंटिटी क्लास टाइप में होता है, जो परसिस्टेंस जावा एक्स परसिस्टेंस से आ रहा होगा। अगर किसी का यहाँ पे जकार्ता से आ रहा होगा तो कृपया आप ये करें, हम जो सोर्स कोड प्रोवाइड किए हैं आपको टेलीग्राम में, वो source code pom dot X M L से फाइल में क्या करें, टोटली जाके कॉपी पेस्ट कर लें हमारा कार्ड, मतलब कि ये जो दिख रहा होगा आपको, अ, pom dot X M L, हमने एक लिंक प्रोवाइड किया गिटहब का, तो आप अगर जकार्ता किसी को दिख रहा है तो इन द केस, तो आप एक्चुअली बस यही पूरा उठा लें और डायरेक्ट कॉपी पेस्ट कर लें, तो आपका भी सॉल्व हो जाएगा क्वेरी, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और उसके बाद फिर हम ये एंटिटी क्लास बना लिए। अब एंटिटी क्लास बनाने के बाद हमें करना क्या है, यहाँ पे हमके, हमें चाहिए कार्ड आईडी चाहिए, जो कि क्या होगा कार्ड आईडी। तो हम लिख लेंगे कार्ड आईडी, जो कि हमारा क्या होगा ये at the rate ID type में होगा, जो जावा एक्स परसिस्टेंस लेयर से आ रहा होगा। और फिर यहाँ पे हमको इसका डिफाइन करना होगा इंट, ठीक है। ये हमारा बन गया आईडी टाइप का। और फिर हमें क्या चाहिए इसमें, बस कार्ड आईडी ही चाहिए बस। अब हम इससे क्या करेंगे, बस इसका गेटर सेटर बना लेंगे और हम ये गेटर सेटर्स क्रिएट करते हैं। और गेटर सेटर कहाँ गया, सोर्स में जाना है। सोर्स में जाने के बाद ये हमारा, अ, ये भी क्रिएट करें क्या, नहीं छोड़ देते हैं अभी, अभी के लिए, ओवरराइट्स वगैरह नहीं करते हैं। और आगे यहाँ पे हम गेटर सेटर में और सेलेक्ट किए और गेटर सेटर क्रिएट कर लिए। कंस्ट्रक्टर भी क्रिएट करेंगे और कंस्ट्रक्टर के लिए यूजिंग फील्ड कंस्ट्रक्टर भी क्रिएट कर लिए। तो ये हमारा हो गया कार्ड का। अब हम कार्ड आइटम नाम का एक क्लास बना लेते हैं। इसी में राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे और क्लास पे जाएंगे और हम यहाँ से कार्ड आइटम नाम का क्लास क्रिएट कर लेंगे, C A R T card item. तो ये कार्ड आइटम नाम लिखने के बाद जस्ट हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इसको भी हम क्या एट द रेट एंटिटी लिखेंगे और जावा एक्स से आ रहा होगा जो कि। और हम इसमें कौन-कौन सा फील्ड यूज करेंगे, हम फील्ड जो यूज करेंगे सो हमारा एक पहले तो रहेगा कार्ड आईडी, जो कि same private int card item ID, card item ID रहेगा फर्स्ट, जो कि हमारा आईडी टाइप, टाइप में रहेगा डेटाबेस में, इसीलिए हम कार्ड आइटम ले लेंगे ये। और फिर उसके बाद हमारे पास कार्ड आइटम में क्या हो सकता है, प्राइवेट इंट क्वांटिटी को, जैसे कि मान लो अगर कोई मोबाइल फ़ोन सेलेक्ट किया है तो उस मोबाइल फ़ोन कितना कैटेगरीज में, मतलब कितना क्वांटिटीज में लेना चाहता है, तो यहाँ पे हम इंट क्वांटिटी लिख देंगे, क्यू यू ए एन, एक second, Q U A N T I T Y. Quantity लिखने के बाद हमारे पास जो होगा प्राइस होगा, तो वाइड यहाँ पे डबल और टोटल, टोटल प्राइस लेते हैं, P R I Z E, P R I C E price, ठीक है। ये हो गया हमारा टोटल प्राइस। और फिर हमें कुछ और कॉन्फ़िगरेशन करना होगा, लेकिन जो हमारे पास इस क्लास का जो फील्ड होगा हम बस इतना ही लेंगे, ठीक है, ये प्राइस वगैरह बस। अब इसका हम क्या करेंगे, गेटर सेटर भी क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पे आ जाते हैं और गेटर एंड सेटर पे क्रिएट क्लिक कर लेते हैं और हम गेटर एंड सेटर क्रिएट कर लेते हैं। तो हमारा गेटर एंड सेटर क्रिएट हो चुका है। अब जैसे हमने बोला था यहाँ पे कि हम अभी क्या करेंगे, कार्ड और कार्ड आइटम में रिलेशनशिप क्रिएट करेंगे, जो कि हम लोग काफ़ी उधर प्रोडक्ट और फिर यूजर के बीच में रिलेशनशिप क्रिएट कर चुके थे। तो थोड़ा बहुत तो आइडिया लग ही चुका होगा कि रिलेशनशिप क्या होता है। तो हम यहाँ से कमेंट करके लिख देंगे री रिलेशनशिप विथ अदर टेबल्स, ठीक है, ये हमारा रिलेशनशिप का कोडिंग रहेगा। तो फिर हमारे सबसे पहले जो रिलेशनशिप हम बताए थे कार्ड पे, तो कार्ड मतलब कि हम ले लेंगे प्राइवेट, और हम अभी कहाँ हैं यहाँ, अब अगर हम सारा क्लोज कर लेते हैं एक बार ताकि कंफ्यूजन ना हो, सारा सेव करके। और फिर हम अभी कहाँ थे, कार्ड आइटम में थे, ठीक है। हम्म, ये हमारा कार्ड आइटम में है जो कि आपको दिख रहा होगा। तो कार्ड आइटम और हम कार्ड के बीच में रिलेशनशिप करना है, तो हम कार्ड ओपन कर लेते हैं। तो ये है, इस दोनों के बीच में ही हमको, तो हम यहाँ पे जो जब हम कार्ड आइटम में रहेंगे तो कार्ड के नाम से बुलाएंगे उसको रिलेशनशिप करने के लिए। तो कार्ड के नाम से हम इसको बुलाएं और फिर बता दिए कि ये कार्ड है और फिर कार्ड टाइप में होगा, ठीक है, बस इतना सा हम बता दिए। और फिर क्या होगा उसके बाद, उसके बाद जो इसके बीच में रिलेशनशिप होगा वो हम लोग देखने वाले हैं। तो अब यहाँ पे भी हम आएंगे, बाई डायरेक्शनल मैपिंग कर रहे हैं हम, तो ये वाला चीज़ हम कॉपी कर लेंगे ताकि यहाँ पे भी पता चले। और इस प्लेस में आने के बाद हम बेसिकली क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे इसको। और अब हम यहाँ क्या बनाने हैं, कार्ड आइटम का, हम अभी कहाँ है कार्ड में, तो कार्ड आइटम का यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। तो कार्ड आइटम और प्राइवेट हम लिख देंगे जब भी हम बनाते हैं कोई भी, ये भी क्या है एक वेरिएबल टाइप में ही है, ठीक है। तो हम यहाँ पे कार्ड आइटम और ये लिख देंगे कार्ड आइटम, दैट्स इट। और ये हमारा कार्ड आइटम क्लियर हुआ। और अगर हम ये बोलना चाहें, अगर इसमें मैपिंग क्या होगा, तो अब हम मैपिंग ही देखने वाले हैं। तो थोड़ा सा मैपिंग के लिए यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं। तो हम देख रहे हैं कि एक क्या हो रहा है यहाँ पे कि ये क्या है, कार्ड आइटम है। तो बहुत सारा कार्ड आइटम्स हो सकता है, लेकिन एक ही क्या होगा, कार्ड होगा। बहुत सारा कार्ड आइटम का मीन्स एक कार्ड आइटम, एक कार्ड आईडी में, जैसे कि मान लो हमारे पास एक कार्ड आईडी है जो कि वन है, जिससे कि वन है, उसमें हम क्या-क्या रखे हैं, उसमें उस आईडी में हम जब हम ऑर्डर कर रहे होंगे या फिर प्लेस्ड कर रहे होंगे तो उस कार्ड आईडी में हमें क्या-क्या पसंद आ गया था, तो हमें अच्छा लग चुका था फ़ोन, लग चुका था मोबाइल, और फिर टीवी, और फिर तो ये सब कार्ड आइटम में जाएगा, स-, कुछ क्लोथ्स, तो हम एक ऑर्डर कर रहे हैं तो एक ही उस समय कार्ड आइटम, तो ये हमारा पता चल रहा है कौन सा रिलेशनशिप होगा, मेनी में मतलब बहुत सारा रहेगा, बट यहाँ पे जो रहेगा वो कितना रहेगा, एक ही रहेगा, ठीक है। Many to one relationships create हो रहे हैं यहाँ पे। तो अब हमें क्या करना है, वहाँ पे एस्टेब्लिश करना है, ठीक है। तो अब अभी हम कहाँ पे हैं, कार्ड आइटम क्लास में चल जाते हैं यहाँ पे। तो कुछ एरर है क्या इस पे, नहीं सेव नहीं किए थे इस वजह से। हाँ, तो अब यहाँ पे हमारा कार्ड आइटम्स में क्या होगा कि कार्ड आइटम्स, तो many card items one card, बहुत सारा कार्ड आइटम एक कार्ड में होगा। तो यहाँ हम लिखेंगे मेनी एक at the rate many to one, ये लिख देंगे और इसको हम इंपोर्ट कर लेंगे many to one, that's it. और हम अब आ जाएंगे कहाँ पे, इस पे कार्ड पे, और यहाँ पे भी कार्ड में भी यही हम लिख लेंगे कि कार्ड क्या है, कार्ड में है, तो वन टू मेनी, टू का वो छोटा और मेनी, और यहाँ पे हम लगा देंगे एट द रेट, और फिर यहाँ पे हम लगा देंगे ये, और इसको इंपोर्ट कर लेंगे। तो ये हमारा रिलेशनशिप हो गया। लेकिन हम लोग अभी तक सारा चीज़ में देखते ये आए हैं कि अगर हमारे पास मेनी का रिलेशनशिप हो रहा है, it means one to many, तो हम उस केस में सेट यूज करते हैं, क्योंकि उस समय हमारा बहुत सारा प्रोडक्ट आ सकता है। कहाँ से, कार्ड आइटम से बहुत सारा प्रोडक्ट आ सकता है कार्ड में, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, सेट यूज करते हैं। तो हम यहाँ पे आ जाएंगे और सेट यूज कर लेंगे, और इसके अंदर हम कार्ड आइटम्स का टाइप रख देंगे, और फिर यहाँ पे एक आइटम, एक इसका ऑब्जेक्ट बना लेंगे जिसका नाम रहेगा आइटम, और इक्वल टू न्यू आइटम्स रख देते हैं और न्यू। और हमारे पास एरर आ रहा है, बिल्कुल आएगा क्योंकि सिंटेक्सिकल मिस्टेक है, तो हम यहाँ पे इसको मिटा देंगे। और फिर एक सेकेंड मुझे दे दीजिए आप। तो बस अब हमें यहाँ पे एक सेकेंड का काम था, तो हम यहाँ हेड सेट ले लेंगे, हेड सेट, और जिसमें ये खाली छोड़ देंगे और फिर ये प्रेस कर देंगे। अभी भी एरर है, ये एरर क्या है पढ़ लेते हैं। सिंटेक्कल सिंटेक्स कुछ एरर बेसिकली यहाँ पे ये है कि हमारा इनपुट नहीं हुआ है, लेकिन पता नहीं ये ऐसा देता है कि कुछ सिंटेक्स में मिस्टेक किया उस टाइप में, और हैच मैप भी नहीं हुआ होगा, तो हैच मैप का भी हमको इंपोर्ट करना होगा। यहाँ पे इसको, उम, जो जावा डॉट यूटिल से आ रहा होगा। अभी भी किस चीज़ का एरर दिखा रहा है, ये सिंटेक्स एरर जैसा क्यों दिखा रहा है? अच्छा, न्यू कीवर्ड छूटा हुआ है ना, इसी वजह से अब सारा सॉल्व है। वॉच पॉइंट नहीं, वॉच पॉइंट नहीं रखेंगे हम, ठीक है। तो ये हमारा क्रिएट हो गया। अब हम इसका क्या करेंगे, गेटर एंड सेटर क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पे आ जाएंगे और गेटर एंड सेटर क्रिएट कर लेंगे और ये कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा मॉडल क्लास है, तो हमें कंस्ट्रक्टर भी कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्टर भी चाहिए यहाँ पे। तो कंस्ट्रक्टर के लिए हम क्या करेंगे, क्रिएट किए हैं नहीं, पहले नहीं किए हैं क्रिएट, और तो हम कंस्ट्रक्टर यहाँ से क्लिक करके इस क्लास का कंस्ट्रक्टर भी क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर go to using constructor field और जनरेट कर देंगे। तो हमारे पास कंस्ट्रक्टर क्रिएट हो चुका है। अब, अब हमारे पास क्या करना है, हमको कंस्ट्रक्टर क्रिएट हो गया तो अब हम यहाँ कार्ड आइटम में जाएंगे और इसमें भी कुछ ऐसा ही करेंगे, गेटर सेटर क्रिएट करेंगे, फिर कंस्ट्रक्टर क्रिएट करेंगे। तो गेटर सेटर पहले क्रिएट कर लेते हैं, जो कार्ड एक मैपिंग की अभी हम उसका, और फिर एक गेटर सेटर की कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर लेते हैं। और इंस्टेंस ऑफ डाइट हम लोग अभी सारा मैपिंग ही कर लेंगे। हम्म, ये हो गया और ये कंस्ट्रक्टर क्रिएट हो गया। तो हम लोग किसके किसके बीच में मैपिंग कर दिए, तो हम लोग मैपिंग कर चुके हैं कार्ड और कार्ड आइटम के बीच में, ठीक है। अब बेसिकली होता क्या है हमारा कि प्रोडक्ट और प्रोडक्ट आइटम, मतलब इट मीन्स हम समझाना ये चाह रहे हैं, तो हम ये प्रोडक्ट का बात कर रहे थे, तो ऐसा कुछ हो सकता है कि थोड़ा सा हम इसको अंडू कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे जैसे कि ये हमारा क्या है, प्रोडक्ट टेबल है, ठीक है, प्रोडक्ट टेबल है। तो इस प्रोडक्ट टेबल में मतलब जो भी प्रोडक्ट होगा वो हमारा एक ही बार होगा ना, जैसे कि कंप्यूटर, कोई एक कंप्यूटर पर्टिकुलर कंप्यूटर वो खरीद रहा है तो एक बार ही होगा वो कंप्यूटर, और उसका क्वांटिटी हम इंक्रीज कर सकते हैं कार्ड आइटम में। तो इसके इसके बीच में क्या रिलेशनशिप होगा, एक प्रोडक्ट होगा तो वन टू वन, ठीक है, तो यहाँ पे रिलेशनशिप होगा वन टू वन, ठीक है, और यहाँ पे भी होगा वन टू वन। एक एक प्रोडक्ट को एक ही बार हम कार्ड आइटम में डाल सकते हैं, और फिर जब तक वो ऑर्डर प्लेस नहीं होगा तो फिर दूसरा हम नहीं डाल सकते हैं दूसरा प्रोडक्ट।
उसका हम बस क्वांटिटी इंक्रीज कर सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं। जस्ट ऑर्डर प्लेस्ड होगा उसके बाद फिर हम उसको डाल सकते हैं, ठीक है। तो एक प्रोडक्ट एक, अ, कार्ड आइटम, तो हम इसका भी मैपिंग कर लेते हैं। एस टी एस में आ जाते हैं और हम यहाँ पे आ गए प्राइवेट प्रोडक्ट और प्रोडक्ट वन टू वन है, तो हमारे पास यहाँ हम लिख देंगे वन टू वन। मैपिंग बहुत इजी होता है, one two one, that's it. अब प्रोडक्ट टेबल में भी आ जाएंगे हम, जो कि हमारा प्रोडक्ट टेबल यहाँ होगा, और इस प्रोडक्ट टेबल में आने के बाद हम यहाँ पे लिख देंगे, अ, प्राइवेट कार्ड आइटम और कार्ड आइटम, ये लिखने के बाद और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, at the rate one two one. अब हम जब बायोडायरेक्शनल से मैपिंग कर रहे होंगे तो मैनेज्ड बाय भी हमको लिखना जरूरी पड़ेगा और ईगर टाइप, या फिर हम इसे करते हैं ऐसा कि ये सिंगल डायरेक्शनल मैपिंग ही रहने देते हैं। कार्ड आइटम से ही कार्ड, हम सिर्फ कार्ड आइटम से ही प्रोडक्ट को निकाल सकते हैं, ठीक है। अब प्रोडक्ट से हम कार्ड आइटम को नहीं निकाल सकते हैं, ये मान के चलते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये जो है ये कार्ड आइटम है, इसमें हम कार्ड का भी कर लिए हैं और प्रोडक्ट का भी कर लिए हैं। अब हम करेंगे क्या, बेसिकली इसका गेटर सेटर और कंस्ट्रक्टर जब जब हम बनाएंगे तो कंस्ट्रक्टर को हमको अपडेट करना होगा, इसलिए हम कंस्ट्रक्टर को भी हटा देंगे। और ये हम ये ऐसा कुछ कर रहे होंगे गेटर सेटर, फिर गेटर सेटर क्रिएट कर लेंगे। ये हमारा गेटर सेटर क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब हमारा गेटर सेटर क्रिएट हो चुका है। अब हमें करना क्या है कि नेक्स्ट, अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखना है कि जो कार्ड होगा किसी यूजर का कार्ड होगा, अब इस, इसका रिलेशनशिप क्या होगा वो देख लेते हैं। तो इसके लिए हम आ जाते हैं अपने पेंट में और हमारे पास एक यूजर टेबल था, ठीक है। तो इसके मदद से समझने का कोशिश करते हैं हम। तो जैसे कि हमारे पास एक ये क्या है, यूजर है, तो उसका क्या होगा, एक ही कार्ड होगा, ठीक है। उस कार्ड में वो बहुत सारा आइटम रखेगा और उसमें क्वांटिटी वगैरह इंक्रीज करेगा। तो इसमें भी रिलेशनशिप हम देखेंगे तो वन टू वन का रिलेशनशिप हो रहा है। एक यूजर को हम लोग जब भी कर, मत करते हैं तो एक ही कार्ड हमारा होता है और वही कार्ड में सारा प्रोडक्ट को, अ, ऐड किया जाता है, वन टू वन होगा। तो इसमें भी हम कुछ नहीं, जल्दी से आते हैं और वन टू वन का रिलेशनशिप कर लेते हैं। तो private, private P R, P R I B A T और यहाँ पे जो होगा हमारा यूजर, यूजर और ये जो रिलेशनशिप होगा तो वन टू वन का रिलेशनशिप होगा।
तो इसको हमको बायडायरेक्शनल मैपिंग करना होगा, क्योंकि हमें क्या करना होगा, हमें कार्ड से भी वैल्यू का, हम कार्ड से भी यूजर निकाल पाएँ और यूजर, यूजर से यूजर का कार्ड निकाल पाएँ, ठीक है। तो इसके लिए हम आ जाएंगे यहाँ पे का user, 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 user class में आ जाएंगे, जो कि ओपन ही नहीं किए थे हम लोग। तो एक यूजर क्लास में आ गए, तो यहाँ पे आ जाएंगे कार्ड पे, और फिर हमारा एक कार्ड का भी हम क्रिएट कर लेंगे। तो कार्ड और कार्ड जो कि होगा प्राइवेट टाइप में। इसमें हम जब बायडायरेक्शनल मैपिंग करते हैं तो मैनेज्ड वगैरह लिखना पड़ता है हमें, तो वो भी हम लिखेंगे। तो ये कार्ड का कौन सा रिलेशनशिप होगा, वन टू वन का रिलेशनशिप होगा, और हम मैनेज्ड बाय कार्ड लिख देखते हैं कि कार्ड मैनेज कर पाए, मैप्ड बाय हम जो बनाए हैं वहाँ पे यूजर, ठीक है। तो यूजर हमारा सारा कुछ वहाँ से मैनेज कर पाएगा। मीन्स ये वाला जो फील्ड है कहाँ पे, यहाँ पे कार्ड में जो यूजर बनाया है, तो ये, ये वाला फील्ड है ना यूजर, आ, ये तो ये यूजर है, सारा कुछ मैनेज करेगा। यूजर किसका है, ये यूजर का है, तो ये हमारा यूजर यहाँ से मैनेज होगा, मतलब कि ये आपका कार्ड से मैनेज होगा। कार्ड से हम निकाल सकते हैं को कि, किसका कार्ड है, और ये बायडायरेक्शनल मैपिंग कर लें तो सब कुछ कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास मैपिंग लगभग कंप्लीट हो चुका है। तो हमारा entity class almost we have completed and then we will go for further. और आगे क्या होगा हमारा फर्दर में, तो हमारा एंटिटी क्लास वगैरह सारा, तो एक बार हम इस क्लास को रन कर देते हैं, सारा टेबल वगैरह बन जाएगा। और एक बार हम डेटाबेस में भी दिखा देंगे क्या-क्या टेबल कैसे कैसे बन रहा है। तो आए हम इस पे रन एज पे क्लिक किए और जावा पे क्लिक करके हम रन कर दिए प्रोग्राम को। तो हमारा प्रोग्राम रन हो रहा है, उससे पहले हम वर्क बेंच ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे वर्क, वर्क बेंच, और हम आ जाएंगे अपना वर्क बेंच में, और आपको दिख रहा होगा हमारा इस वाले में आ जाएंगे। और अभी हम ई कॉम इसमें कर रहे हैं, तो पहले हम यहाँ देख लेते हैं कुछ क्वेरी वगैरह जनरेट हुआ है क्या। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और हम देखेंगे इतना सारा क्वेरी हमारा जनरेट हुआ है हमारे कोडिंग से। और ये सारा हमारा कार्ड आइटम बना है, इंटीजर बना है, मतलब ऑलमोस्ट सारा कुछ हो चुका है, जिसमें से कार्ड यहाँ पे बन चुका है। अब कार्ड का हम दिखाएं टेबल तो आपको कुछ ऐसा दिख रहा होगा जो कि कार्ड है और ये रिलेशनशिप वाला है, कार्ड है मतलब यूजर है, मतलब यूजर का एक कार्ड आईडी का एक यूजर होगा। जैसे वन एक कार्ड आईडी है तो उसका एक यूजर आईडी भी होगा, ठीक है। ऐसा कुछ हम इसको अभी सेव नहीं करने वाले हैं, तो यहाँ से कट कर देंगे।
और डिलीट, ठीक है। अब कार्ड आइटम है तो कार्ड आइटम्स में भी देखेंगे हम कि यहाँ पे ये है, ये है, और कार्ड आइटम्स में कौन सा प्रोडक्ट को हम ये ऐड कर रहे हैं उस प्रोडक्ट आ जाएगा। और दो कार्ड आइटम्स एक ही नाम से, हाँ, और एक कार्ड आइटम्स है, मतलब कि कार्ड आई, कार्ड आईडी में कार्ड आइटम्स वाला, ठीक है। तो यही तीनों चीज़, चारों चीज़ हम लोग कोडिंग है। अब यूजर में देखेंगे तो यूजर्स में हमारा नहीं, यूजर में कोई फील्ड ऐड नहीं हुआ है, यूजर में होना भी नहीं चाहिए, लेकिन हाँ इसमें हुआ होगा, कार्ड में यूजर्स का हुआ होगा, हाँ कार्ड में यूजर का हुआ है ना, यही एक एक्स्ट्रा फील्ड, हम सिर्फ कार्ड आईडी लिए थे लेकिन यूजर एक किया तो यहाँ पे यूजर भी आ रहा है, ठीक है। तो ये हमारा डेटाबेस का सारा कुछ है, ठीक है। इसको रिवर्स इंजीनियरिंग में भी देखना चाहें तो बहुत शानदार तरीके से देख सकते हैं, और जो कि हम लोग हम बता चुके हैं कि कंट्रोल प्लस आर की आर क्लिक करेंगे रिवर्स इंजीनियरिंग हो जाएगा, और हम अपना डेटाबेस सेलेक्ट करके एग्जीक्यूट कर देंगे और हमें दिखने लगेगा रिवर्स इंजीनियरिंग। तो ये हमारा कुछ स्ट्रक्चर है जो कि यूजर है, और ये ऐसा यहाँ से कुछ देखना थोड़ा सा आसानी होगा, तो आप यहाँ से देख के भी समझ सकते हो कि पहले क्या है हमारा, सबसे पहले कैटेगरी, सबसे पहले प्रोडक्ट होना चाहिए था, तो हम इसको आगे पीछे भी कर सकते हैं। तो ये हमारा प्रोडक्ट है, तो सबसे पहले हमारा क्या होगा, प्रोडक्ट होगा, ठीक है। ये प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट हमें कहाँ ऐड करेंगे, हम जब भी प्रोडक्ट क्रिएट करेंगे तो किसी कैटेगरीज में ऐड करेंगे, ठीक है। और फिर एक यूजर्स होगा, ठीक है, उस यूजर का रोल होगा कुछ कि कौन सा रोल मिला है, ठीक है, यूजर रोल्स, जो कि इसके और इसके बीच में मैनी टू मैनी का रिलेशनशिप है, जिसे पता ये पता चल पा रहे हैं, ठीक है। तो इसके वजह से एक नया टेबल क्रिएट हो गया। और फिर एक यहाँ कार्ड आइटम है जिसमें हमारे पास ये सब प्रॉपर्टीज है, और कार्ड आइटम आपका एसोसिएटेड होगा कार्ड से, जो कि ये देख रहा है आपको। और कार्ड आइटम्स के बीच, कार्ड और कार्ड आइटम्स के बीच में मैनी टू मैनी रिलेशनशिप है, इस वजह से एक और यहाँ पे कार्ड आइटम्स आ गया, जिसमें कार्ड आइटम और कार्ड का एक तो हमारा ये आ गया। तो ये हमारा कुछ रिलेशन सब ऐसा क्रिएट हो रहा है, तो यहाँ से हम लोग इजी से समझ सकते हैं, ठीक है। और हम आ जाते हैं अपना एस टी एस में, और हमारा कोडिंग यहाँ पे ये कंप्लीट हुआ मॉडल वाला। अब हम इसका क्या करेंगे, सर्विसेज बनाएंगे, ठीक। तो हम किसका सर्विसेज पहला बनाना चाहेंगे, तो हम पहले कार्ड का सर्विसेज बना लेते हैं। तो हम यहाँ पे आ जाते हैं सर्विसेज में, राइट क्लिक करते हैं, न्यू पे क्लिक करते हैं, क्लास क्रिएट कर लेते हैं जिसका नाम होगा आपका कार्ड सर्विस, ठीक है। कार्ड सर्विस हम नाम लिख दिए, और ये हमारा क्लास क्या होगा, सर्विस क्लास होगा। तो हम ये सब एनोटेशंस देने ना भूलें, बहुत परेशान हो जाइएगा एरर आएगा तो।
ठीक है। और फिर हम यहाँ पे ये कर लेंगे। अब फिर यहाँ पे हमारे पास क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगा वो हम देख लेंगे। तो हमें पहले एक हम मेथड क्रिएट करते हैं और उसमें जो जो हमारा जरूरत पड़ेगा ऑटो वायर करते जाएंगे, ठीक है। तो जैसे कि हम यहाँ पे क्या है, पब्लिक हम जो रिटर्न करेगा वो कार्ड डीटीओ रिटर्न करेगा, ठीक है। जैसे जरूरत पड़ गया हमारा कार्ड डीटीओ, तो हम अभी यहीं पे छोड़ेंगे और आ जाएंगे हम पेलोड पे और यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये नया पे क्लिक, क्लिक करेंगे और फिर कार्ड डीटीओ क्लिक करेंगे और हम एक कार्ड डीटीओ का क्लास बना लेंगे, जो कि कार्ड में हम जाएंगे और ये ये है और ये है यूजर्स है, ठीक है। ये दोनों को हम कॉपी करेंगे और कार्ड डीटीओ पे आ जाएंगे और यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे। तो कुछ ज़्यादा पेस्ट हो गया क्या? हम्म, नहीं, ठीक है, ठीक है। तो ये है, दोनों हम लोग यूज नहीं करेंगे। कार्ड आइटम है ना, यहाँ पे कार्ड में क्या होगा, कार्ड आइटम होगा, तो कार्ड डीटीओ में कार्ड आईडी तो होगा ही होगा, ठीक है। यहाँ पे यूजर डीटीओ यूज करेंगे, ना कि यूजर, और इसको हम हटा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे ये जो दिख रहा है सेट आइटम डीटीओ यूज करेंगे, ना कि ये। तो आइटम सेट आइटम डीटीओ, तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि आइटम डीटीओ भी हमारे पास क्लास नहीं है। तो फिर आएंगे पेलोड पे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और क्लास पे क्रिएट करेंगे और card item DTO, card item DTO बना लेंगे और हम आ जाएंगे कार्ड आइटम में और कार्ड आइटम में क्या-क्या प्रॉपर्टी यूज किए हैं सब हम देख लेंगे और फिर ये हम करेंगे और कार्ड आइटम डीटीओ आ जाएंगे और यहाँ पे हम क्रिएट कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा कार्ड। ये सब में तो कुछ करना ही नहीं है टोटली, और ये रिलेशनशिप्स हमें इस पे नहीं चाहिए। और यहाँ पे हमारा कार्ड डीटीओ होगा और यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट डीटीओ होगा, जिसमें हम सब में लिखते जाएंगे डीटीओ ताकि पता चले, और ये भी डीटीओ होगा, ठीक है। रिलेशनशिप का यहाँ तो कुछ बात ही नहीं करना है और ये भी इसका भी बात नहीं करना है हमें। हमारा कार्ड आइटम डीटीओ भी तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सोर्स में आएंगे और आपको दिख रहा होगा गेटर सेटर, सेलेक्ट ऑल करेंगे और गेटर सेटर जनरेट कर देंगे। तो हो गया हमारा ये क्लास भी क्रिएट, आइटम डीटीओ क्लास हो गया। एक बार ये, ये सब फील्ड बढ़िया से देख लीजिए, ठीक है। यहाँ तक ये सब फील्ड को लिखना है, उसके बाद फिर हमको गेटर सेटर क्रिएट कर देना है। अब कार्ड डीटीओ आ गया। कार्ड डीटीओ भी हमारा कुछ ऐसा ही होने वाला है, जो कि ये है।
रीअरेंजमेंट कर दे रहे हैं बस हम, और ये दो फील्ड हमारा ऐड हो चुका है। और ये तो बस अब हम यहाँ क्या करेंगे, सोर्स में आएंगे और गेटर सेटर पे हम क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे, जो कि ये हमारा गेटर सेटर है जो कि तीन चीज़ को सेट कर रहा होगा, कार्ड आईडी, यूजर और ये, ठीक है, ये भी हो गया। और कार्ड सर्विस में हम आ जाएंगे तो सारा कार्ड डीटीओ कार्ड बन गया। तो अब हमें यहाँ पे कार्ड डीटीओ, ठीक है, और उसके बाद फिर ऐड आइटम, ऐड आइटम नाम का मेथड बनेगा जिसमें से रिटर्न हम नल लिख देंगे कि अभी हमें एरर नहीं चाहिए। तो और यहाँ पे हम क्या करेंगे, चेंज टू, इट मीन्स ये क्या किया, कार्ड पेलोड से कार्ड को इंपोर्ट कर दिया, ठीक है, बस इतना ही करना ही था हमको। अब हमें यहाँ पे क्या क्या देखना पड़ेगा, ठीक है, तो हमें अब यहाँ पे क्या क्या देखना पड़ेगा वो हम देख लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे आएगा आइटम रिक्वेस्ट, यहाँ पे कौन कौन सा आइटम रिक्वेस्ट कर रहा है, तो हम यहाँ पे एक आइटम रिक्वेस्ट जिसमें से हमारा आइटम रिक्वेस्ट है जो कि आइटम लेगा। अब हमें पता चला होगा आइटम रिक्वेस्ट कहाँ से आ रहा है, कहीं से नहीं आ रहा है, हम उसका एक क्लास क्रिएट करेंगे और स्ट्रिंग यूजर नेम, तो यूजर नेम ये चीज़, तो हम एक और क्लास क्रिएट करेंगे कहाँ पे, एपीआई रिस्पॉन्स में या फिर पेलोड पे ही क्रिएट कर लेते हैं क्लास, जो कि हमारा ये रहेगा क्लास, और यहाँ पे क्लास का नाम हम आइटम रिक्वेस्ट रखें ना, तो यहाँ पे जो रखें इसी के नाम से क्लास क्रिएट कर लेंगे, item R E Q quest request R E Q U E S T, इस नाम से हमें क्लास क्रिएट कर लिया। अब इसमें क्या क्या फील्ड होगा वो देख, तो जो आइटम रिक्वेस्ट में हमें डालेगा वो क्या क्या फील्ड हो सकता है, प्राइवेट, प्राइवेट इंट, यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी होगा कि कौन सा प्रोडक्ट को रिक्वेस्ट कर रहा है कि हमें पुट कर दो भाई हमारे कार्ड में, प्रोडक्ट आईडी। और दूसरा जो हमारा होगा कितना क्वांटिटी में होगा, तो private int Q U A N T quantity, Q U A N T I T Y. और फिर तीसरा जो हमारा होगा, बस दो ही चीज़ होगा कि कितना प्रोडक्ट चाहिए उसको, हाउ मच प्रोडक्ट, और कितना क्वांटिटी में चाहिए, ठीक है। दो फील्ड हम लोग लेंगे और दोनों का क्या करेंगे, गेटर एंड सेटर क्रिएट कर लेंगे ओनली बस। और यहाँ पे आए हम इसको और गेटर्स एंड सेटर्स पे आए और क्लिक कर दिए, गेटर सेटर हमारा क्रिएट हो चुका है। और इसका हम लोग कंस्ट्रक्टर भी क्रिएट कर लेंगे। तो आएंगे यहाँ पे हम यूजिंग कंस्ट्रक्टर और एक सुपर कंस्ट्रक्टर भी क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे आएंगे और एक यूजिंग सुपर कंस्ट्रक्टर कहीं पे रहता है ये, ये रहा, और ये हम सुपर कंस्ट्रक्टर को भी क्रिएट कर लेंगे। बस हमारा ये आइटम भी क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ से एरर भी हट चुका होगा, नहीं हटाए तो हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। बस एरर अब हट चुका है। तो हमारे पास आइटम के अंदर क्या-क्या है, एक प्रोडक्ट आईडी है, कौन सा प्रोडक्ट को ऐड करना चाह रहा है। और तो सबसे पहले हमको क्या करना होगा, यूजर फाइंड करना होगा कि जो यूजर बोल रहा है वो यूजर एक्चुअल में है भी नहीं, नहीं है। तो उससे पहले भी हम क्या करेंगे, जो आइटम में आ रहा होगा हमारे पास प्रोडक्ट आईडी और प्रोडक्ट क्वांटिटी, हम उसको यहाँ पे फैच कर लेंगे, ठीक है। तो उसको फैच करने के लिए जस्ट हम क्लिक लिखेंगे यहाँ पे item dot get product ID. तो इससे हमको क्या मिल जाएगा, प्रोडक्ट का आईडी मिल जाएगा। तो हमें यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी मिल चुका होगा, जो कि वहाँ कैसा है, इंटीजर है, तो यहाँ पे इंट लिख देंगे प्रोडक्ट आईडी। अब इसी तरह से हम प्रोडक्ट क्वांटिटी भी निकाल लेंगे। तो बेसिकली हम यहाँ पे प्रोडक्ट क्वांटिटी के लिए वही चीज़ करने वाले हैं। आइटम कैप्स लॉक क्यों हो गया, item dot get product quantity, और ये हमारा ये क्वांटिटी निकल गया, जिसमें से हम क्या करेंगे, आपका इंट प्रोडक्ट क्वांटिटी रहने देते हैं ना कि क्यू एन टी या फिर quantity Q Q U A N T I T Y, ठीक है, ये भी सही है। और यहाँ पे एक इक्वल टू की वजह से एरर है और इस एरर भी गायब हो गया। और दोनों चीज़ हमारे पास है कि वो कितना प्रोडक्ट आया, कित कार्ड में कितना कुछ ऐड करना चाह रहा है और कितना क्या करना चाह रहा है, ठीक है। अब हमारे पास यूजर्स को हमको आइडेंटिफाई करना होगा, तो उसका कार्ड आइटम से हमको सेट प्रोडक्ट कर भी करना होगा। तो, तो उससे पहले हमको यहाँ पे क्या है, यूजर फाइंड कर लेंगे कि एक्चुअल में वो यूजर्स इस ईमेल आईडी से है या नहीं है। यूजर, यूजर नेम क्या हमारा बेसिकली ईमेल है, तो इससे हम फाइंड कर लेंगे। तो बेसिकली हमें यूजर फाइंड करने के लिए क्या जरूरत पड़ेगा, यूजर रेपोजिटरी, जो कि हम यहाँ कर लेंगे यूजर रेपोजिटरी, जो कि हमारा आएगा यूजर रेपो से, और इसको हम ऑटो वायर कर लेंगे। इसी तरह जो जो जरूरत पड़ते जाएगा हम ऑटो वायर करते जाएंगे। So don't worry about that and let's see. तो हमारे पास यहाँ पे आ गया यूजर रेपोजिटरी, तो हम यहाँ पे यूजर रेपोजिटरी के मदद से हम फाइंड कर सकते हैं। तो this dot user repository dot, अब यहाँ पे फाइंड बाय ईमेल, जो कि हम क्रिएट किए हैं ईमेल, और यहाँ पे हम ईमेल में यूजर नेम चल जाएगा, ठीक है। और, और एल्स थ्रो, और एल्स थ्रो यहाँ पे हम एक लैम्डा फंक्शंस पास करेंगे, और लैम्डा फंक्शंस के मदद से हम यहाँ पे new resource not found exception को कॉल कर लेंगे, रिसोर्स नॉट फाउंड।
Resource R E S O U R C resource C E resource not नहीं आ रहा है हमारा, R S O R S O U R C resource not found exception, थोड़ा आता है लेट से। और इस एक्सेप्शन के अंदर में हम लिख देंगे user not found, user not found, ठीक है, समझ जाएगा जो यूजर है नहीं मिला हमको, ठीक है। अब हम इसको क्या कर लेंगे, यूजर हमारे पास मिल जाएगा, इस यूजर को हम असाइन कर लेंगे जो कि यूजर्स अगर हमारे पास आएगा तो, तो हमारे पास यूजर्स भी निकल चुका है और प्रोडक्ट आईडी और प्रोडक्ट क्वांटिटी भी निकल चुका है, ठीक है। तो हम सबसे पहले हम क्या करेंगे कि प्रोडक्ट स्टॉक में है या नहीं है, तो प्रोडक्ट डॉट, तो हम पहले ऑर्डर देने से लेने से पहले उसको हम चेक कर लेंगे कि हमारा प्रोडक्ट स्टॉक में है भी या नहीं है, कि हम ऐसे ही लिए जा रहे हैं ऑर्डर और हमारे प्रोडक्ट में स्टॉक ही मीन्स हमारे पास स्टॉक ही नहीं है। तो कैसे हम चेक करेंगे, तो उसके लिए हमारे पास कैसे चेक कर पाएंगे, तो हमारे पास प्रोडक्ट रेपोजिटरी के मदद से भी कर सकते हैं या फिर प्रोडक्ट क्लास के भी मदद से कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम उस प्रोडक्ट को ही डायरेक्ट निकाल लेंगे, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे प्रोडक्ट को, तो हम प्रोडक्ट को निकालने के लिए प्रोडक्ट रेपोजिटरी हम लिख लेंगे और इसमें हम प्रोडक्ट रेपो डाइट सीट इतना लिखेंगे at the rate auto wired, ठीक है। और आपको यहाँ पे मिल जाएगा प्रोजेक्ट रेपोजिटरी और फिर हम यहाँ पे प्रोजेक्ट उस प्रोडक्ट को निकाल लेंगे, this dot product repository dot find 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 product हमको फाइंड करना है, तो उसके लिए कौन सा मेथड सूटेबल, हाँ फाइंड बाय आईडी जो था वो मेथड हम यूज कर लेंगे, तो डॉट फाइंड बाय आईडी जो कि ऑप्शनल होगा, नहीं मिलेगा तो वो हमारा दे देगा। तो जो कि हमारे पास प्रोडक्ट आईडी है वो पास कर देंगे, एल्स एल्स और एल्स थ्रो इसमें नहीं लेगा, शायद ले लिया, ऑल से थ्रो। और फिर से हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक लैम्डा एक्सप्रेशन दे देंगे और यहाँ पे new resource not found exception जो कि जनरेट गलत जगह हुआ होगा ये।
तो R S O U resource not found exception, और यहाँ पे हम लिख देंगे, अम, ये एक एक्स्ट्रा है, प्रोडक्ट नॉट फाउंड, ठीक है, ये चीज़। अब यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे प्रोडक्ट ले लेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे इस प्रोडक्ट का स्टॉक चेक कर लेंगे। तो जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मिल रहा होगा, जो प्रोडक्ट आईडी से निकाले होंगे, और हमारे पास प्रोडक्ट क्लास में एक मेथड था इज स्टॉक, या स्टॉक में है या नहीं है, इज स्टॉक, स्टॉक में होगा तभी वो ले पाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या हो गया, हमारा एक ये छूट गया, तो वो स्टॉक में है, तो हम आगे फर्दर प्रोसेस करेंगे। अब क्या करेंगे, स्टॉक में है तो वो देख लेते हैं। तो हम एक यहाँ पे स्पेस देना चाहते हैं, यहाँ पे हम बता देना चाहते हैं फैच यूजर, कौन यूजर है जो कि हमारे पास लॉगिन किया है, ठीक है। और फिर थोड़ा सा कोडिंग थोड़ा सा बढ़ रहा होगा लेवल, तो देखते जाएं। फैच प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को भी फैच कर लेंगे हम, ठीक है। और जैसे ही प्रोडक्ट हमें मिल जाएगा, कुछ करना की जरूरत नहीं है, अब हमारे पास प्रोडक्ट मिल गया। प्रोडक्ट का डायरेक्टली हम स्टॉक चेक कर लेंगे, और here we are checking product stock, S T O C K stock, ठीक है। हम प्रोडक्ट स्टॉक भी चेक कर चुके हैं हम यहाँ पे बेसिकली। अब हमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है, अब प्रोडक्ट स्टॉक वगैरह चेक हो चुका है। अब हमें करना क्या है कि अगर प्रोडक्ट स्टॉक में नहीं होगा तो हम डायरेक्टली मैसेज कर देंगे कि प्रोडक्ट नहीं है स्टॉक में। तो मान लीजिए इसमें मतलब कि प्रोडक्ट है या नहीं है, जस्ट इसका अपोजिट मीन्स प्रोडक्ट नहीं है, तो यहाँ पे हम new resource dot not resource not found exception pro, pro semicolon, और यहाँ पे out of, product out of S T O C K stock, product stock से निकल चुका है। तो ये हम लोग चेक कर लिए, उस प्रोडक्ट यहाँ पे ही ट्रू हो गया, तो यहीं से एग्जीक्यूशन को हम रिटर्न कर देंगे, जो कि एक्सेप्शन यहाँ से जनरेट कर देंगे और बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अगर नहीं होता ऐसा कुछ तो हम आगे हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, अब यहाँ से थोड़ा सा कोडिंग कॉम्प्लेक्ट होगा तो थोड़ा सा देखते जाएं। Create, create card item with product ID, C R E A T create card item with product I D and quantity Q U Q U T, ठीक है, क्यू एन टी समझ जाइएगा, क्वांटिटी लिखें। तो हम यहाँ पे देखने वाले हैं, अगर प्रोडक्ट को हम कार्ड आइटम को क्रिएट करेंगे, अगर वो प्रोडक्ट को स्टॉक में होगा तो ठीक है। तो कार्ड आइटम को क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना होगा, card item dot set card create करने के लिए और सेट करने के लिए card item dot set card, तो उसके लिए हम कार्ड आइटम बेसिकली हम लोग जानते हैं किसी चीज़ को भी क्रिएट करने के लिए हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देते हैं, जो कि हमारे पास card item equal to new card ID not pro item. तो ये हमारे पास कार्ड आइटम क्रिएट हो चुका है। एरर कहाँ है वो भी हम देख लेंगे अभी। तो ये हमारे पास कुछ एरर दे रहा है। तो बेसिकली छोटा सा मिस्टेक हम क्यों करते हैं हम पता नहीं ये। और यहाँ पे कार्ड आइटम को शायद इंपोर्ट नहीं है क्या, तो कार्ड आइटम हमारा इंपोर्ट हो जाएगा और हमारे पास कार्ड आइटम एक हम क्रिएट कर लेंगे और उस कार्ड आइटम में सब कुछ हम सेट करते जाएंगे जो कि हम रखे हैं। तो उस कार्ड आइटम में सबसे पहले जो प्रोडक्ट फैच किए हैं उस प्रोडक्ट को हम सेट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो लिखे हैं card item dot set product, जो कि प्रोडक्ट लिए थे हम उस कार्ड आइटम के लिए एक नया कार्ड आइटम हम क्रिएट किए और उस कार्ड आइटम में हम प्रोडक्ट को सेट कर दिए। अब फिर प्रोडक्ट का क्वांटिटी भी सेट कर देंगे, card item dot set product, product तो कर दिया सेट, क्वांटिटी सेट क्वांटिटी, तो यहाँ पे दिख रहा होगा तो क्वांटिटी भी सेट हो चुका है। अब हमारे पास क्या रहा, प्राइस, टोटल प्राइस हम सेट करेंगे, ठीक है। तो card item C R D card item dot set total price, total price हम कैसे सेट पर कर पाएंगे, तो यहाँ पे हमारे कुछ करना पड़ेगा। तो बेसिकली कुछ यहाँ नहीं करेंगे हम, यहाँ पे एक ले लेंगे इंट, नहीं इंट नहीं double D O U D O U B L E double T O T A L E total P R I price P R I C C E, और ये ले लेंगे। अब इसमें हमारे पास क्या रहेगा, product, product dot get price, ठीक है, प्राइस हमारा मिल जाएगा into product dot product dot get, get quantity, और हमारे पास क्वांटिटी मिल जाएगा। और इस वाले हमारा प्राइस को हम यहाँ पे सेट कर देंगे, ठीक है, इस वाले प्राइस को हम यहाँ पे सेट कर देंगे तो हमारा टोटल प्राइस भी सेट हो चुका, ठीक है। अब हम getting card item from user, हम पहले चेक कर लेंगे जो यूजर है उसका पहले ही कार्ड बन चुका है क्या। अगर पहले कार्ड बन चुका होगा तो कार्ड नहीं बनाएंगे वो उस यूजर का। अगर कार्ड नहीं बना हुआ होगा, पहला बार वो यूजर शॉपिंग कर रहा होगा हमारे, तो हम उसका कार्ड क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे G E double T I N G getting, getting card item from user, card item from, getting card item from user, get card, getting card not card item. तो हम कार्ड गेट कर लेंगे यूजर का या, ठीक है। तो हम यहाँ पे कार्ड में हमारे पास क्या होगा, इफ, ठीक है, तो हमारे पास यूजर तो आ ही चुका है, user dot get card call कर लेंगे। कार्ड मेथड नहीं बना है क्या, C A R T, user में कार्ड नहीं है, थोड़ा सा यहाँ हमें चेक करना पड़ेगा। User dot get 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 user name, class वगैरह सब कुछ है, बट हमारे पास कार्ड नहीं है यूजर में। तो वहाँ मैपिंग में थोड़ा सा कुछ एरर होगा तो उसको हम देख लेंगे। अभी जस्ट एक बार थोड़ा सा हम यहाँ क्लास देख के डॉट लिख के देखें क्या, नहीं तो हम आते हैं यूजर वाला में और यूजर में अब हम देखते हैं। तो यूजर आ गए और यूजर में हमारे पास कार्ड है, गेटर सेटर नहीं होगा तो क्रिएट करेंगे हमारे पास गेटर एंड सेटर। हाँ बोले ना गेटर सेटर नहीं होगा तो यहाँ पे गेटर सेटर हम क्रिएट कर लेंगे कार्ड का और जनरेट कर देंगे। गेटर सेटर क्रिएट हो गया। अब हम सक्सेसफुली यहाँ से कॉल करेंगे अपना।
तो यूजर डॉट गेट कार्ड अब आ गया। अब हम यूजर का कार्ड भी मंगा लिए, अब उसको हम एक नया वेरिएबल में स्टोर भी कर लेंगे जो कि कार्ड इक्वल टू कार्ड। और अगर कार्ड हमारा वो क्या होता है, नल होता है, तो उसके पास बेचारा के पास कार्ड नहीं है। कार्ड अगर नल होता है तो उसके पास कार्ड नहीं है, तो हमें उसका कार्ड क्रिएट करना होगा firstly, then we go forward. Okay, तो हमारे पास पहले आ गया, तो इसका हम पहले क्या कर लेते हैं, भाई साहब आपका कार्ड नहीं है तो आप लो एक हमारा कार्ड क्रिएट कर दे रहे हैं हम आपके। तो कार्ड हमने इसका क्रिएट कर दिया और ये कार्ड जो क्रिएट किया है वो हमारा कार्ड इंपोर्ट भी करना पड़ेगा शायद। तो ये गजब सा एरर है। ओके, ये डुप्लीकेट कार्ड साइड कहीं बना हुआ है क्या? तो ये डुप्लीकेट वाला एरर था। और ये क्या बोल रहा है, सेट आर्ग्यूमेंट वगैरह, कार्ड, कार्ड आइटम और नल, ओपन डिक्लेरेशन। ये अच्छा, ये हम अच्छा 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 ये कंस्ट्रक्टर के वजह से आ रहा है, जब भी वहाँ न्यू होगा तो कंस्ट्रक्टर ये ले रहा है। इस मीन्स यहाँ पे डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर हम क्रिएट नहीं किए हैं। तो सुपर कंस्ट्रक्टर देखिए ये सब एरर मिल जाएगा देखने तो डरने का नहीं। अब यहाँ पे सुपर कंस्ट्रक्टर को हटा देंगे, एरर भी हट, मतलब सुपर कंस्ट्रक्टर ऐड कर देंगे, एरर हट जाएगा। और यहाँ पे क्या था, सबसे पहले हम कंट्रोल जेड कर लेंगे। अब इस पे एरर क्या हो गया, वाई, और ये हम यहाँ पे देख रहे हैं तो ये क्या एरर दे रहा है, एक सेकेंड कंट्रोल वाई कर लेते हैं, सॉल्व करेंगे फिर हम। तो ये सब कोड हम कर चुके थे यहाँ तक, कार्ड तक, ठीक है। तो हम यहाँ पे कार्ड वन गेट कर लेंगे। यहाँ पे कार्ड गेट किए और कार्ड में स्टोर किए, तो क्या बोल रहा है, गेटिंग यूजर। अगर यूजर कार्ड नल होगा तो इसमें तो ये एरर किस चीज़ का है, बेसिकली एरर कुछ नहीं था, वो वहाँ पे कार्ड वाला का हम जो यहाँ पे कार्ड क्रिएट किए थे सेव नहीं किए थे, इस वजह से, ठीक है। और यहाँ पे जैसे सेव कर दिए तो एरर खत्म हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ पे फर्स्टली क्या किए, कार्ड चेक कर लिए यूजर्स का, गेट कर लिए कार्ड। अगर कार्ड में हमारा नल आ रहा है तो उसका हम कार्ड क्रिएट कर दिए। अगर नल नहीं आता है तो एल्स में क्या करेंगे हम, ये देखना है। अगर नल नहीं आता है तो हमें अब क्या करना है, अगर नल नहीं आता है तो हम कार्ड आइटम को, मान लो कार्ड में उसका कुछ है, पहले से कार्ड क्रिएट है, ठीक है, तो कार्ड आइटम हम पहले क्रिएट कर चुके हैं तो उस कार्ड आइटम में सेट कर देंगे। तो card item dot set card और कार्ड हम सेट कर देंगे और इस कार्ड आइटम का हम एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे जो कि कार्ड आइटम टू, नहीं कार्ड आइटम ठीक तो है, यहाँ पे सेट पहले से हम ऑब्जेक्ट बनाए हुए हैं यहाँ पे, तो ऑब्जेक्ट बनाने का दोबारा जरूरत नहीं पड़ेगा। इसी कार्ड को हम इस कार्ड आइटम में सेव कर देंगे और कार्ड आइटम हमारा सेव हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, उस कार्ड से हम आइटम गेट कर लेंगे, ठीक है। तो कार्ड डॉट गेट, ये सब पॉसिबल है सब मैपिंग के वजह से। हम यहाँ पे कार्ड से कार्ड आइटम को गेट कर लेंगे और कार्ड आइटम से हम इसको इनिशलाइज कर लेंगे आइटम्स नाम का, मतलब कितना उसका कार्ड में क्या-क्या आइटम्स है, तो हमारा पता चल जाएगा कार्ड में क्या-क्या आइटम है, सिर्फ कार्ड क्रिएट ही हुआ है कि या फिर क्रिएट हुआ है उसमें कुछ प्रोडक्ट है पहले से, तो वो सब भी हमारा पता चल जाएगा। तो कार्ड आइटम अब हमारे पास क्या रहा देखने को कि यहाँ पे हम कार्ड आइटम जो आ गया है हमारे पास, तो अब यहाँ पे हम कुछ को काम करना है। तो यहाँ पे हमने क्या बोला था कि आइटम्स में क्या है, हमारे पास बहुत सारा प्रोडक्ट हो सकता है कार्ड आइटम्स में, तो हम चेक करेंगे कि उसके पास प्रोडक्ट है या नहीं है। अगर पहले से वो प्रोडक्ट ऐड होगा उसके कार्ड आइटम में तो हम सिर्फ क्वांटिटी इंक्रीज करेंगे। अगर कार्ड आइटम्स में प्रोडक्ट पहले से होगा तो उसको हम सिर्फ क्वांटिटी ऐड करेंगे। अगर कार्ड आइटम पहले से होगा तो, अगर कार्ड आइटम, सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, अगर उस, अब सीरियसली, सीरियसली समझते हैं, अगर कार्ड उसके पास पहले से आइटम्स, आइटम्स कार्ड आइटम्स में प्रोडक्ट है तो हम उस प्रोडक्ट का क्वांटिटी बढ़ाते जाएंगे, वन वन प्लस करते जाएंगे। अगर उसके पास का वो प्रोडक्ट ही नहीं है तो नया प्रोडक्ट ऐड करेंगे उसके कार्ड आइटम्स में। तो ये बेसिकली मैं बोलना चाह रहा हूँ था। तो अब हम यहाँ पे जो हम बोले उसको लिख भी देते हैं, here, here we check item is, is available level in item table, in item table, मतलब कार्ड आइटम में इन कार्ड आइटम टेबल से बेटर होगा कि कार्ड आइटम लिख दें, इन कार्ड आइटम और नॉट, या तो नहीं, if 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 card item is available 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 then then we increase increase quantity only quantity only. Else अगर नहीं होगा तो add add new product in card item. तो ये मैं बोलना चाह रहा था कि पहले हम चेक कर लेंगे उसका कार्ड आइटम में प्रोडक्ट है या नहीं। अगर उसके कार्ड आइटम में प्रोडक्ट होते हैं तो उस प्रोडक्ट का हम सिर्फ क्वांटिटी इंक्रीज करेंगे, और नहीं है तो हम उस कार्ड आइटम का क्वांटिटी नहीं इंक्रीज करेंगे, प्रोडक्ट को ही ऐड कर देंगे। तो ये सिंपल सा लैंग्वेज में मैं ये बताना चाह रहा था। तो अब हमें यहाँ पे करने के लिए क्या क्या का जरूरत पड़ेगा तो वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, अ, सबसे पहले जो हमारे पास आइटम्स आया उसको इरिटेट करेंगे, इरिटेट नहीं मीन्स हम चेक करेंगे उसमें कितना सा प्रोडक्ट है, मैच हो रहा है या नहीं है। तो स्ट्रीम इसके पास क्या होगा, बहुत सारा प्रोडक्ट होगा, स्ट्रीम डॉट डॉट मैप, ठीक है। हम यहाँ से मैप करते जाएंगे और एक हम आई यहाँ नाम टेम्पोररी फंक्शंस का नाम हम आई ले लिए, और इस आई को हम डबल ब्रैकेट में कर देते हैं ना, ताकि लैम्डा फंक्शंस भी यूज कर पाए, लैम्डा फंक्शंस यूज कर पाए। और ये हमारा ऐसा कुछ हो गया, कुछ एरर आ गया। तो अगर हम कुछ ऐसा कर रहे होंगे यहाँ पे तो हाँ अब ठीक है, ठीक क्या है यहाँ पे हमारा ये हट चुका है। तो उसके बाद फिर हमारे पास जो लास्ट वाला है ये लिख लेते हैं ताकि एरर ना दिखे, या एक काम करते हैं, हम्म कोई बात नहीं, पेशेंस डॉट आई, हम्म तो यहाँ पे तो ये हमारा थोड़ा सा हो सकता है प्रॉब्लम। यहाँ पे हमारे पास एस ओ एस आउट कर लेंगे और हेलो लिख देंगे सिर्फ अभी हम यहाँ, ठीक है। जितना बार प्रोडक्ट होगा इरिटेट करके वो हेलो लिखेगा। और यहाँ पे डॉट डॉट क्यों नहीं काम कर रहा है, एक सेकेंड हम पॉज करके देख। तो गाइज हम सबसे पहले क्या किए, सारा इंक्रीज मतलब इरेज कर दिए और फिर हम मैप यूज कर लिए और अभी हम नल ही रहने देते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे हम कलेक्ट यूज कर लिए और फिर हमें यहाँ पे किसमें चाहिए, सेट में चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ का ध्यान रखना है। तो हम यहाँ collectors dot to to list नहीं करेंगे, C O double L E C T O R S collector dot to set चाहिए हमें यहाँ पे, ठीक है। और ये हम कर दिए तो यहाँ पे एरर हो गया ख़त्म। और फिर हमारे पास यहाँ पे आएंगे हम, यहाँ पे लैम्डा फंक्शंस का मदद से क्या हो रहा है, पेज अप डाउन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे थे हम लोग और ये हम यहाँ पे एक ऐसे क्रिएट कर लेंगे। तो एरर जैसे हम क्रिएट कर रहे हैं वैसे यहाँ पे एरर कुछ दे दे रहा है। अब इस एरर को हमें पढ़ना होगा। बेसिकली हम यहाँ पे कोई स्टेटमेंट नहीं लिख रहे थे ना, उसी की वजह से हमारे पास एरर था। तो हम यहाँ नल ले, नल को हटाएंगे और आई, और यहाँ पे हमारे पास इसको हम ब्रैकेट से इनक्लोज कर देंगे, लैम्डा फंक्शंस यूज करेंगे। हम यहाँ पे दो ब्रैकेट खुद से ही लगा देंगे, इंटर बीच में जाके इंटर प्रेस कर देंगे। यहाँ पे दो ब्रैकेट लगाएं, उसके बाद हम खुद से इंटर प्रेस कर दिए और हम यहाँ पे एक भी हमको कुछ ना कुछ लिखना पड़ेगा और हम यहाँ पे लिख दिए तो देख रहे होंगे हम एरर हट चुका है, ठीक है। कोई स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा, जैसे कि हम यहाँ पे ये भी लिख देंगे एस आउट और सिस्टम आउट लिख देते हैं, सिस आउट। लैम्डा फंक्शंस का बेसिकली है ये। तो एक, एक स्टेटमेंट में ये नहीं ले रहा है, यहाँ पे बड़ा स्टेटमेंट मतलब एक लाइन के अलावा स्टेटमेंट हमको देना पड़ेगा, तो दे देते हैं। तो हम हमारे पास तो चाहिए भी यहाँ पे हमें, तो हम चेक करेंगे उस प्रोडक्ट पे है कि नहीं है। तो इफ आई क्या हमारे पास, आई डॉट गेट प्रोडक्ट, ठीक है, dot get product ID, product ID, और यहाँ पे जो हमारे पास प्रोडक्ट आ रहा है उसका जो हम प्रोडक्ट वहाँ से आ रहा है उसको प्रोडक्ट फैच किए हैं उससे dot dot product dot get product ID, ये दोनों मैच कर जाता है, इट मीन्स उसके पास पहले से ही है, ठीक है। लेकिन एरर अभी तक सॉल्व नहीं हुआ है हमारा मैप वाला।
कोई बात नहीं, सॉल्व होगा, आगे देखते हैं, कोडिंग करते हैं फिर देख लेंगे। तो प्रोडक्ट आईडी वगैरह से हो जाता है तो हम मतलब कि जो ये मैप वाला आईडी है मैच करता है किसी प्रोडक्ट से, जो हमारा प्रोडक्ट है उससे, तो हम क्या करेंगे इसमें I dot set quantity, सिर्फ क्वांटिटी हम सेट कर देंगे, ठीक है। और फिर I dot set total price जो कि हम वहाँ पे लिख चुके हैं, और फिर से फ्लैग, हम यहाँ पे एक फ्लैग ले लेंगे और फ्लैग को हम ट्रू कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक फ्लैग लेते हैं, तो F L A G E flag, F L A G E flag ले लेते हैं। एफ फ्लैग किस टाइप का लेंगे हम, बुलियन, तो B O double L E, B O double L E A N, B double O L E A N होता है, B double O L E N boolean, F L A F F L A G flag. तो हम यहाँ बुलियन टाइप का एक फ्लैग ले चुके हैं और यहाँ पे हम flag F L F L A G flag dot set true या फिर इक्वल टू ट्रू, यहाँ पे भी एरर देगा, ठीक है। अब यहाँ पे सेट ट्रू कर देंगे और यहाँ पे इससे बाहर निकल के हम R E return R E T U R N return I कर देंगे, जिसके वजह से ये एरर था, ठीक है। रिटर्न आई कर देंगे और फिर हमारे पास रिटर्न हो जाएगा, क्या सेट हो जाएगा रिटर्न, नहीं तो फिर एरर तो है अभी भी। तो ये रिटर्न हमारे पास जो नहीं था उसके वजह से एरर था, ठीक है। तो बेसिकली हमारे पास ये ध्यान रखना होगा, जब भी हम अगर यहाँ से कर रहे होंगे तो वही बोला था, अगर हम इसको हटा दें तो अभी भी बोलेगा रिटर्न कुछ नहीं कर रहे हैं हम। तो ये हम मैप में बोल रहा होगा, देखेंगे एरर पढ़ेंगे तो द मैट लिख क्या रहा है, the method map functions is not applicable argument. तो इसको रिटर्न टाइप में चाहिए था, तो अगर हम नहीं देते हैं तो इस टाइप में कुछ ले लेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे हम बेसिकली करना क्या है, हमको रिटर्न चाहिए, तो रिटर्न आई यहाँ से कर देते हैं तो हमारा पास आई को ये रिटर्न कर देगा। अब यहाँ पे दिख रहा होगा ये तो लैम्डा फंक्शन में क्या है, किसी को वैल्यू को हम अपडेट नहीं कर सकते हैं। तो जैसे कि हम यहाँ क्या यूज किए, ये लैम्डा फंक्शन है और इस लैम्डा फंक्शन में हम क्या करना चाह रहे हैं, एक फ्लैग ले लिए हैं बुलियन और उसको हम अपडेट करना चाह रहे हैं, तो ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो हम करेंगे क्या, तो इसका भी एक अल्टरनेट हमारे पास है सॉल्यूशन।
तो जैसे कि हमारे पास एक है क्या एटॉमिक रेफरेंस नाम का जो दिया है, जिसमें हम लैम्डा फ़ंक्शन में अपडेट कर पाएँ, तो हम उसका यूज करेंगे और इसको अपडेट करने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हम डायरेक्ट वेरिएबल असाइन करके नहीं कर सकते हैं, फिर हम क्या करेंगे, एटॉमिक रेफरेंस ले लेंगे। तो एटॉमिक रेफरेंस, तो एटॉमिक रेफरेंस, और ये हम देखेंगे इस नाम से मिल रहा होगा। इस एटॉमिक रेफरेंस का हम टाइप लिख देंगे जो बुलियन होगा B double O L E A N, ठीक है। ये हो गया बुलियन। और फिर हमारा जो ये बुलियन होगा वो उसका फ्लैग लिख लेंगे, फ्लैग इक्वल टू न्यू, और फिर इसी एटॉमिक रेफरेंस का हम एक रेफरेंस बना देंगे। अब हम इसके मदद से क्या कर सकते हैं, फ्लैग को ट्रू कर सकते हैं। तो डॉट सेट वैल्यू और हम यहाँ पे ट्रू कर देंगे, तो एवरीथिंग इज फिक्स। तो हमारा सारा कुछ फिक्स कर चुके हैं। एक हम लोग नया कॉन्सेप्ट सीखे हैं, लैम्डा फंक्शन में किसी वैल्यू को हम अपडेट नहीं कर सकते हैं, बट रेफरेंस के मदद से, एटॉमिक रेफरेंस के मदद से हम उस पर हम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा सॉल्यूशन था लैम्डा फंक्शंस को लेके। और अब हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और आगे क्या बढ़ेंगे चलिए देखते हैं। तो अगर उसके पास प्रोडक्ट क्रिएट मतलब प्रोडक्ट पहले से मिल जाता है तो ये सब प्रोसेस करेंगे हम, प्रोडक्ट खोजेंगे उसका, प्रोडक्ट आइटम्स में जाएंगे, सारा प्रोडक्ट को इरिटेट करेंगे, देखेंगे एक एक प्रोडक्ट को और चेक करेंगे कि आईडी मैच कर रहा है कि नहीं मैच कर रहा है। मैच करेगा तो क्वांटिटी जो यहाँ पे हमारा आ रहा होगा, ये क्वांटिटी, ये क्वांटिटी, ये क्वांटिटी, ये क्वांटिटी को हम सेट कर देंगे उस प्रोडक्ट में पहले से जितना होगा उतना, ठीक है। अब फिर अगर उसके पास प्रोडक्ट नहीं मिलता है तो फिर क्या करेंगे हम, फिर से ये फ्लैग डॉट गेट, अगर फ्लैग डॉट गेट क्या मिल जाता है ट्रू, ठीक है, तो आइटम को हम क्लियर, हाँ तो ये ट्रू मिल जाता है। तो उसके बाद फिर हमें यहाँ पे असाइन भी करना होगा एक लोकल वेरिएबल से जो कि नया यहाँ पे होगा, अगर पहले से बना हुआ है तो न्यू प्रोडक्ट या न्यू प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट अगर पहले से कार्ड उसका मिल जाता है हम फैच कर लेंगे और उसमें अपडेट कर देंगे प्रोडक्ट को। अब नया प्रोडक्ट हमें मिल रहा होगा यहाँ पे, उस प्रोडक्ट को हम लोग कोशिश करेंगे फेच करने का। यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा। अगर किसी का आइटम में प्रोडक्ट मिलता है उसको स्ट्रीम के मदद से हम मैप कर लेंगे और हम चेक कर लेंगे इस प्रोडक्ट आईडी से प्रोडक्ट है कि नहीं। अगर प्रोडक्ट होगा उसके पास तो हम एक उस प्रोडक्ट में अपडेट करेंगे और अपडेट जब हो जाएगा तो वो नया प्रोडक्ट बनेगा हमारे लिए, उस नया प्रोडक्ट में आगे काम करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हम आ जाएंगे इससे बाहर और अगर इफ if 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 flag flag dot flag dot get कर लेंगे बुलियन, और वो जब गेट में अगर ट्रू देंगे बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे क्या रहेगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट ये फॉल्स रहेगा, ठीक है, by default by default false रहेगा, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट ये फॉल्स रहेगा, लिख देते हैं by D F A U L T default false रहेगा, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स रहेगा। यहाँ से हम सेट ट्रू कर दिए, इट मीन्स क्या है कि उसके पास प्रोडक्ट था, जब प्रोडक्ट रहेगा तो पहले वाला प्रोडक्ट को क्या करेंगे हम, इरेज कर देंगे और नया प्रोडक्ट को असाइन कर देंगे। तो हमारे पास क्या था, आइटम, तो आइटम को हम इरिटेट करके रख चुके हैं यहाँ पे, तो डॉट क्लियर कर लेंगे हम, वो सारा क्लियर कर देंगे और फिर items dot add new items में हम लिख देंगे यहाँ पे items dot add add all कर लेते हैं, सारा कुछ ऐड हो जाएगा यहाँ पे ना, item dots add all new product, बस, ठीक है। अगर वहाँ उसके पास नहीं रहता है, प्रोडक्ट नहीं मिलता है, फॉल्स यहाँ पे मीन्स ये चीज़ नहीं रन करता है तो यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा, पहले से प्रोडक्ट नहीं रहता है तो वहाँ पे नया प्रोडक्ट इसको क्रिएट करेंगे और क्वांटिटी सेट करेंगे एल्स। तो यहाँ पे हम कार्ड आइटम में जो यूज किए हैं card item dot set card को हम कर देंगे, जो कार्ड में आ रहा होगा उसी को सेट कर देंगे। और item dots add items dot add card item, बस सिंपल, बस इतना सा हो गया। और हम कार्ड को अपडेट कर देंगे। तो अब अपडेट करने के लिए हमें यहाँ पे चाहिए क्या, कार्ड को अपडेट करने के लिए हमारे पास मेथड चाहिए, तो उस मेथड को कहाँ से हम लाएंगे, तो एक और हमको रेपोजिटरी चाहिए, जो कि हमें चाहिए कार्ड रेपोजिटरी, जो हमने बनाया ही नहीं है कार्ड रेपोजिटरी। तो आ जाएंगे रेपोजिटरी में, जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा, और यहाँ राइट क्लिक करेंगे, ओपन पे जाएंगे, इंटरफेस पे जाएंगे और card repo S I T O R Y card repository नाम का ये बना लिए, जो कि यहाँ पे एक रेपोजिटरी को हम जो कि एक्सटेंड कर रहा होगा किसको, extends JPA repository, JPA repository को, जो कि आरटी में क्या होगा हमारा कार्ड टाइप, हमारा क्या होगा कार्ड रेपोजिटरी कार्ड, और यहाँ पे integer I N T इंटीजर, कोई बात नहीं, नहीं मिल रहा है इंटीजर। और यहाँ पे कार्ड हमको नहीं दिख रहा है तो कार्ड को हम इंपोर्ट कर लेंगे। हमारे पास कार्ड रेपोजिटरी भी बन चुका है। अब हम अगेन आएंगे कार्ड सर्विस में। अब यहाँ पे हम लिख देंगे प्राइवेट, यहाँ पे भी हमारा प्राइवेट छूटा हुआ है, प्राइवेट प्राइवेट प्राइवेट, और यहाँ पे कार्ड रेपोजिटरी, रेपोजिटरी जो कि हमारा C at card repo, okay, at the rate auto wired. तो यहाँ पे सारा कुछ हमारा हो चुका। कार्ड को हम ओपन कर लिए, ऑटो वायर कर लिए, और फिर हम इस कार्ड को अपडेट करने वाले हैं। तो कैसे अपडेट करेंगे, तो this dot card repo dot, अब हम क्या करेंगे, अब सेव को कॉल कर देंगे तो हमारे पास सेव कर देगा, जिसमें हम एंटिटी देना पड़ेगा हमको, जो कि एंटिटी हम देंगे यहाँ पे क्या, कार्ड को जब सेव करेंगे तो आइटम्स दे सकते हैं, या फिर कार्ड में हम सेव कर रहे हैं ना, या फिर हमको कार्ड सेव करना है तो, या फिर आइटम, तो हम आइटम्स में सेव कर चुके हैं, कार्ड्स दे देंगे। यहाँ पे हमें मिल जाएगा क्या, कार्ड मिल जाएगा। अब हमें डीटीओ में चाहिए तो मॉडल मैपर यूज करेंगे हम, ऊपर आके ऑटो वायर करेंगे, प्राइवेट मॉडल मैपर एम मैपर। अब फिर हम लिख लेंगे M O D L model M A double P A R mapper at the rate auto wired. बस फिर अब नीचे आएंगे यहाँ पे हम और इसको ऑटो वायर करके रिटर्न, ऑटो वायर क्या, ऑटो वायर कर चुके हैं, इसको हम मॉडल मैपर के मदद से कार्ड डीटीओ को रिटर्न करेंगे, जो कि हम यहाँ पे कार्ड डीटीओ देख रहे हैं रिटर्न किए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आएंगे और रिटर्न में यहाँ पे हमें मिल जाएगा कार्ड CRD card. अब इसको हमको कार्ड डीटीओ में कन्वर्ट करना होगा। This dot model mapper dot map dot new product नहीं, card dot class C R D card D T O dot class. अब बस इतना सा सिंपल था, कार्ड डीटीओ से कार्ड में हम मैप करके इसको वापस भेज देंगे। अब यहाँ पे एरर आ रहा है, तो इस एरर का क्या सॉल्यूशन है, इस कार्ड का क्या सॉल्यूशन है? तो सॉल्यूशन का बात करें तो ये हम डुप्लीकेट कर चुके हैं, डुप्लीकेट बना चुके हैं ऊपर में कार्ड, उसे पे इनिशियलाइज कर रहे हैं। तो हम यहाँ लिख देते हैं सेव कार्ड, और यहाँ मॉडल मैपर में आते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं save card dot C A R T card class, C A R C A R T card T T O dot class. That's it. हमारा ये सर्विस वाला मेथड का कोडिंग कंप्लीट हुआ। हम कोई भी प्रोडक्ट को कार्ड में ऐड कर पाएंगे। तो हमने कार्ड में तो हमने कार्ड में ऐड कर लिया है, सर्विस का हम बना लिया है, सारा कुछ हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग एक कंट्रोलर बनाएंगे जो कि हमारे पास कार्ड कंट्रोलर होगा। उस कंट्रोलर को अब हम क्रिएट करेंगे। तो कंट्रोलर क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको, आपको कार्ड कंट्रोलर बनाना पड़ेगा। तो कार्ड कंट्रोलर बना लेते हैं। तो आ जाते हैं अपना कंट्रोलर वाले में और यहाँ पे आके न्यू पे क्लिक करके हम एक कंट्रोलर बना लेंगे जिसका नाम रहेगा हमारा card controller, controller, controller card controller हमारा बन गया। अब हम इसको स्पेसिफाई करना होगा ये कंट्रोलर है एट द रेट कंट्रोलर नाम से, ताकि ये कंट्रोलर बन जाए। तो कॉन्फ़िगरेशन नहीं, कंट्रोलर नाम से हम इसको स्पेसिफाई कर लेंगे। तो हमारा ये कंट्रोलर नाम से स्पेसिफाई करने के बाद, कंट्रोलर से बढ़िया रहेगा हम यहाँ पे रेस्ट कंट्रोलर के नाम से हम स्पेसिफाई करें, ठीक है। रेस्ट, रेस्ट, रेस्ट कंट्रोलर, और हमारा रेस्ट कंट्रोलर हो गया। इसका रिक्वेस्ट मैपिंग जो हम दे दें, रिक्वेस्ट मैपिंग वो कुछ हम कार्ड दे देते हैं सी ए आर डी। तो कार्ड नाम से इस क्लास को कॉल होगा जब भी हमें ज़रूरत पड़ेगा। तो अब हम एक ही मेथड ही बनाए थे वहाँ पे, तो हमें दो चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा जो कि, तो हम जो मेथड बनाए हैं वो हमारा पोस्टमैन होगा, क्योंकि, क्योंकि कार्ड को यहाँ पे हम क्रिएट कर रहे हैं। तो उस मेथड को हम चलिए करते हैं। तो एक सेकेंड, प्रेस हो जा रहा है बटन। तो पब्लिक, और जो पब्लिक रहेगा रिस्पॉन्स एंटिटी, रिस्पॉन्स एंटिटी में जो देगा वो हमारा कार्ड डीटीओ ही रिटर्न करेंगे हम। रिस्पॉन्स एंटिटी में card DTO C A R D C A R D D T O, और फिर हमारा कार्ड डीटीओ में जो मेथड का नाम रहेगा, कार्ड डीटीओ में डबल सी लिख दिए हैं, डबल सी को हटा देते हैं, तो ये वाला डबल सी रिमूव कर देंगे। और इस मेथड का नाम रहेगा ऐड टू कार्ड, ऐड टू कार्ड, और इस मेथड में हमारा दो चीज़ लेंगे हम। यहाँ पे हम लेंगे रिक्वेस्ट बॉडी में at the rate R E Q U E S T request body में, तो हम लेंगे यहाँ रिक्वेस्ट बॉडी में जो कि क्या लेंगे हम बता रहे हैं, request R E Q U E S T request body, जो कि हम आइटम रिक्वेस्ट नाम का बनाए थे क्लास, उस क्लास को हम यहाँ पे लेंगे आइटम रिक्वेस्ट नाम का जो क्लास बनाए थे वो item request R E Q S T request. और रिटर्न में हम यहाँ पे रिटर्न अभी हम नल कर देते हैं। और कार्ड डीटीओ इंपोर्ट नहीं है तो पहले कार्ड डीटीओ को हम इंपोर्ट कर देते हैं, जो कि कार्ड आ रहा है रेजर पे से आ रहा है, ठीक है, जो कि हमें नहीं चाहिए, रेजर पे से कार्ड नहीं चाहिए, यहाँ पे ये गलत हो जाएगा कार्ड कार्ड, तो यहाँ पे हमें सुधारना होगा C A R T card D T O, कुछ ऐसा स्पेलिंग हो रहा होगा यहाँ पे। और यहाँ पे हम कार्ड डी टी ओ पेलोड से आ रहा है, ठीक है, ये सब का थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। हमारे पास रेजर पे का डिपेंडेंसी लगा हुआ है, हम पेमेंट मेथड रेजर पे यूज़ किए थे इसीलिए यहाँ पे डिपेंडेंसी लगा हुआ है, इसी वजह से वहाँ से कार्ड आ जा रहा था डायरेक्टली, ठीक है। तो आइटम रिक्वेस्ट आ रहा है, आइटम रिक्वेस्ट को हम क्या करेंगे, आइटम रिक्वेस्ट और यूजर को आइडेंटिफाई करने के लिए हम जो यूजर आईडी जो लेंगे यहाँ पे वो प्रिंसिपल नाम से लेंगे। तो प्रिंस हम बता रहे हैं प्रिंसिपल क्या करेगा एक्चुअली, ठीक है, P R I N C principal, principal, और ये स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक हो जा रहा है, हम लिख लेते हैं पहले। तो ये एक हमारा प्रिंसिपल क्या है, इंटरफेस है जो कि हम परम में ले सकते हैं और अनदर प्रिंसिपल को कंपेयर कर सकते हैं। बेसिकली इसका काम क्या होता है कि सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है और कुछ ही कुछ हम जो एंटिटी को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं लॉगिन आईडी से, वही लॉगिन आईडी से उसी का सिर्फ दिखाएगा। इट मीन्स उस, उसी का लॉगिन आईडी हम बताना ये चाह रहे हैं कि जैसे देखिए हम ड्रॉ ही करके बता देते हैं, जैसे कि ये हमारा क्या है, ड्रॉ नहीं हो पा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे ये करेगा कि जैसे हम अपने यूज़र आईडी से लॉगिन किए तो सिर्फ मेरे ही आ, मेरे ही कार्ड वो दिखाएगा, मेरे कार्ड में कितना है, क्या है, क्या नहीं है। तो इसीलिए बेटर होता है कि प्रिंसिपल नाम से हम लेंगे और यहीं पे हमारा क्या रहेगा, यूज़र नेम आ रहा होगा प्रिंसिपल में, जो कि हम लोग यहाँ रिसीव करेंगे, ठीक है। और जैसे ही हम रिसीव कर लेंगे उसके बाद करेंगे क्या, बेसिकली इंटरप्रेस करेंगे यहाँ पे और कुछ स्पेस बनाएंगे हम कोडिंग लिखने के लिए, और हम स्पेस बना चुके हैं। अब हमारे पास जो सर्विस मेथड का है उसका हमको ऑटो वायर करना पड़ेगा।
जो कि हमारे पास यहाँ कार्ड सर्विस नाम का एक क्लास मिल रहा होगा। इस सर्विस को हम कार्ड सर्विस नाम से हम लिख लेंगे, जो कि यहाँ पे प्राइवेट होगा और इसको हम at the rate auto wire कर देंगे। तो ये हमारा ऑटो वायर्ड भी हो गया है और कार्ड नाम का सर्विस भी आ गया, सब कुछ क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, ये जो कुछ भी आ रहा है हम उस पर डायरेक्टली हम भेज देंगे। This dot card service dot add to item, और यहाँ पे प्रिंसिपल को भेजना है ना, नल क्यों जा रहे हैं, तो प्रिंसिपल प्रोसेस नहीं, प्रिंसिपल को भेज देंगे। और एरर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि एरर है यहाँ पे प्रिंसिपल फाइंड बाय ईमेल ऐसा कुछ है। तो यहाँ पे डायरेक्टली प्रिंसिपल हम यूज नहीं कर सकते और बड़ा पी हम यूज किए ये नहीं कर सकते, इससे डॉट या फिर प्रिंसिपल डॉट गेट नेम इससे हम यूज कर सकते हैं। और अभी भी हमारा कुछ एरर है, यहाँ पे डिक्लेरेशन में एरर है, दोनों में हम एक ही रख दिए। ये पी छोटा करना होगा और फिर यहाँ पे हम ये पी भी छोटा कर देंगे, तो यहाँ से एरर तो गॉन हो गया, बट ऐड सर्विस में अब एरर है, जो कि एरर है चेंज मेथड, यहाँ पे चेंज करने बोल रहा है, लेकिन अच्छा स्ट्रिंग ही यहाँ पे लिख दिए हम, स्ट्रिंग यूजर नेम रहेगा यहाँ पे, अब सही है, तो अब ठीक है। तो हमें यहाँ पे कार्ड डीटीओ मिल जाएगा रिटर्न, जो ऐड आइटम हो रहा होगा उसको। अब इसको हम रिटर्न कर देंगे, जो कि हमारे पास रिटर्न न्यू रिस्पॉन्स एंटिटी, और इसके बीच में हमें लिखना पड़ता है जो रिटर्न टाइप है वो कार्ड, कार्ड डीटीओ, और फिर हमारे पास यहाँ पे दो लिखना पड़ेगा जो रिटर्न कर रहे हैं, ऐड आइटम कॉमा और फिर H T T P S status भी हम इंक्लूड करेंगे, जो कि एक्सेप्टेड या ओके कर देते हैं, ठीक है। तो हमारा ऐड का आइटम में भी हो गया। तो अब हम इसका टेस्टिंग करने वाले हैं। तो टेस्टिंग के लिए हम आ जाएंगे अपना पोस्टमैन पे। पोस्टमैन पे आ गए हम।
और इस पोस्टमैन में हम करेंगे क्या, टेस्टिंग, ठीक है। तो कैसे करेंगे टेस्टिंग, हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। तो हमारे पास ई कॉम डॉट बैकएंड था, ये नहीं है, ये एग्जैक्टली हमारा ये है, ठीक है, जो कि ये सारा कुछ हम चेक कर रहे थे, ठीक है। तो इसमें हम यूजर क्रिएट करते, फाइंड करते, डिलीट करते, ऑल कर रहे थे, ये सब सब ऑपरेशन कर रहे थे। तो एक बार पोर्ट नंबर से हमारे पता चल जाएगा जो 993 और ये जो हमारा पोर्ट नंबर चल रहा है एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टी रिसोर्स में जाके हम देख लेंगे। तो इसी के लिए हम लोग बनाए थे बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये भी तो बनाना पड़ेगा, इसका कंट्रोलर में आके पोस्ट मैपिंग, ये तो छूट चुका है ना, at the rate post mapping कर लेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे स्लैश। तो ऐड करने के लिए बस कार्ड स्लैश लिख लेंगे तो हो जाएगा काम हमारा, ठीक है। तो यहाँ पे आए हम और एक और हम मेथड क्रिएट कर लिए ऐड रिक्वेस्ट। तो यहाँ पे होगा क्या, ऐड टू लिख देते हैं पहले एडिट करके यहाँ पे add to add to C R T cart, ठीक है, ये लिख चुके हैं। ये हमारा पोस्ट मैपिंग होगा जो कि वहाँ पे कुछ ऑपरेशन कर रहे होंगे। और यही वाला हम क्या करेंगे, इसको उठा लेंगे कॉपी करके और ऐड टू कार्ट करने से पहले सारा टैब्स को हम क्लोज कर लेंगे। और यहाँ पे हमको ऐड टू कार्ट दिख रहा है, इस पे आएंगे, यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। और फिर हमें करना क्या है, लास्ट में हमें मिल रहा है कार्ड स्लैश स्लैश, इसको फायर अप करेंगे। इससे पहले हमको हम क्या कर चुके हैं, सिक्योरिटी लगा चुके हैं, ठीक है। तो अभी हम अगर रिक्वेस्ट मानते हैं तो अनऑथराइज आना चाहिए था, जो कि अच्छा सिक्योरिटी हम हटा चुके थे शायद। तो यहाँ पे आएंगे हम और सिक्योरिटी में देख लेंगे कॉन्फ़िग और सिक्योरिटी कॉन्फ़िगरेशन, तो परमिट वाला हटाए हुए हैं तो ये अनऑथराइज आना चाहिए था, लेकिन शायद रिक्वेस्ट नहीं जा पा-, अच्छा सिस्टम को हम रन ही नहीं किए हैं सर्वर, तो इसी वजह से आ रहा है ये। तो हम सर्वर को रन कर लेते हैं पहले। तो रन करने के लिए पता ही है कहाँ से रन होगा, यहाँ राइट क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम आ जाएंगे spring Boot ऐप में। तो हमारा सर्वर रन हो रहा है और सर्वर हमारा जैसे ही स्टार्ट होगा उसके बाद हम आगे प्रोसीड करेंगे।
तो गाइज हमारा सर्वर स्टार्ट हो चुका है। अगर अब हम रिक्वेस्ट करें तो अनऑथराइज आना चाहिए, जो बिल्कुल आ रहा है यहाँ पे अनऑथराइज 101। तो ये आ रहा है इसके वजह से जो हम लोग सिक्योरिटी लगा चुके हैं। तो सिक्योरिटी में हम उसको स्पेसिफाई हमको करना होगा, तो हम यहाँ पे स्पेसिफाई कर देंगे जो जो हमको यूआरएल को पब्लिक बनाना है, मतलब कोई भी यूआरएल ये हम कमेंट में रखें अभी रख देते हैं, इसीलिए हम सिक्योरिटी पहले नहीं लगा रहे थे। लेकिन एक यूजर का बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट था कि सर सिक्योरिटी के बारे में बताइए, सिक्योरिटी के बारे में बताइए, तो सिक्योरिटी का वीडियो बनाने बना दिए हैं, तो आप जाके विजिट कर सकते हैं। और फिर आपका ये जो प्रॉब्लम है कि हम जब भी सिक्योरिटी लगा लेते हैं तो हर बार हमें अनऑथराइज मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस पे कर क्या सकते हैं, पब्लिक यूआरएल है, इस यूआरएल में जाएंगे हम लोग और स्लैश यूजर, स्लैश यूजर वाला को पब्लिक कर दिया। और ये जो हम लोग का क्या है स्लैश कार्ड, तो कॉमा कॉमा लगा के हम यहाँ पे स्लैश कार्ड भी लिख सकते हैं, C A R D T slash cards. अब देखिए अब हमारा पब्लिक हो जाएगा कार्ड वाला भी। और अगर अब हम रिक्वेस्ट मारें तो अनऑथराइज अभी भी आ रहा है, तो कार्ड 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 कार्ड, तो एक काम करते हैं इस यूजर को भी हटा देते हैं और ये रख देते हैं सिर्फ सिंपल सा इसी को। अब अनऑथराइज नहीं आएगा, अनऑथराइज नहीं आएगा क्योंकि इस यूआरएल को हम पब्लिक कर दिए, ठीक है। अब ऐसे करेंगे, अब यहाँ पे 405 मेथड नॉट अलाउड आ रहा है बैड रिक्वेस्ट वाला, तो अब ये सही है। अगर हमको फिर दूसरा मेथड यहाँ पे यूज करना होगा तो जैसे यूजर था तो ऐसे करके और फिर यूजर हम यूज भी कर सकते हैं। फिर इसी तरह तीसरा यूज करना होगा, फिर कॉमा लगाएंगे, मतलब एक तरह का ये एक एरे है जो कि पब्लिक एरे बनाया है यूआरएल। यहाँ पे एरे में हम ऐड करते जाएंगे जिसको उसको पब्लिक करना होगा और ये आपको पब्लिक करके देते जाएगा किसी भी मैच करेगा तो। तो बड़ा सिंपल ही था, ये हम लोग कर चुके हैं ऐसे। अब अब हमारे पास क्या आ गया, हम बॉडी में आ गए और यहाँ पे हम आइटम रिक्वेस्ट दे रहे हैं, ये सिक्योरिटी कार्ड देते हैं। तो यहाँ पे हम क्या दे रहे हैं, आइटम रिक्वेस्ट दे रहे हैं। ये है आइटम रिक्वेस्ट डिक्लेरेशन ओपन कर लेंगे। इसमें हमको प्रोडक्ट आईडी देना है तो इसको हम कॉपी करेंगे और हम यहाँ बॉडी में आएंगे और बॉडी में आने के बाद रो में क्लिक करेंगे, जेसन पे क्लिक, जेसन पे क्लिक कर, जेसन पे क्लिक, जेसन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जेसन पे क्लिक करने के बाद हमें जेसन का सिंटैक्स तो पता ही है, बस उसमें हम प्रोडक्ट आईडी दे देंगे, बट वहाँ प्रोडक्ट होना चाहिए। तो डेटाबेस में हम देख लेंगे प्रोडक्ट है कि नहीं है, अगर नहीं होगा तो प्रोडक्ट भी क्रिएट करना होगा हमें।
तो ये हमारा क्या है, बुकिंग वाला से भी खोल सकते हैं, वैसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ई कॉम प्रोजेक्ट में है, डेटाबेस में हमारा, तो ये हमारा टेबल देख लेंगे और हम प्रोडक्ट देख लेते हैं। प्रोडक्ट होगा तभी हमारा, अभी फिर प्रोडक्ट नहीं है हमारे पास तो अभी एरर आना चाहिए था, आएगा, आना चाहिए। तो देख लेते हैं एरर भी इस केस में क्या देगा। ठीक है, तो पहला प्रोडक्ट, फिर कितना क्वांटिटी चाहिए हमको, तो क्वांटिटी 50-60 दे देते हैं, क्या दिक्कत है। तो यहाँ पे हम क्वांटिटी भी मेंशन कर देंगे, भाई हमारे पास इतना क्वांटिटी चाहिए हमको, तो प्लीज़ प्रोवाइड इट 10। अब क्वांटिटी के बाद प्रोडक्ट और प्रोडक्ट क्वांटिटी बस। और कार्ड, कार्ड कंट्रोलर में एक और ले रहा है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल ये तो शायद पाथ वेरिएबल में लेना चाहिए, कैसे रिक्वेस्ट बॉडी में ले रहे हैं क्या? तो हमने जो प्रिंसिपल यहाँ यूज किया था ना, तो वो जो करंट यूजर लॉगिन रहेगा उसको फैच कर लेगा। ठीक है, तो करंट यूजर को फैच कर लेगा, हमको यहाँ पे पैरामीटर में कुछ पास नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसके लिए हमें सिक्योरिटी में फिर से आना होगा और लॉगिन ही करना पड़ेगा अब हमें। तो हम यहाँ पे आ जाएंगे सिक्योरिटी में, हम अपना जो कॉन्फ़िगरेशन है सिक्योरिटी है, और ये वाला पे हम अभी ब्लैंक पुट कर देते हैं। ठीक है, और इसको रन कर लेंगे हम, अनऑथराइज आएगा। अब देखिएगा, देखते हैं होता है कि नहीं, नहीं होगा तो हम लोग सॉल्यूशन करेंगे, but I think that it will be successfully done. तो अब हम लोग आ चुके हैं इस पे, और इस जगह पे हम कहाँ पे जाते थे, हेडर पे जाएंगे नहीं, ऑथेंटिकेशन पे जाएंगे, और हम बेसिक ऑथेंटिकेशन यूज कर रहे हैं जो कि ये है। ठीक है, यहाँ से हम ऑथेंटिकेट करेंगे। अभी भी मेथड नॉट अलाउड आ रहा है, जो कि टेस्ट 123 इस नाम से यूजर है क्या कोई, देख लेते हैं। टेस्ट 123 सारा कुछ तो है, सेम है, तो मेथड नॉट अलाउड आ रहा है इस पे भी। तो C C at the rate Gmail dot com देख लेते हैं यहाँ पे, सी सी और ये था सी एच वन टू थ्री। ठीक है, इस पे देखते हैं मेथड नॉट अलाउड। तो एक सेकेंड थोड़ा सा वो एरर फाइंड करना होगा। एरर फाइंड भी कर लिए हैं हम लोग, वहाँ से जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं गेट मेथड कर रहे हैं, और हमारे पास यहाँ कौन सा पोस्ट मेथड है क्या हम लोग भी। अब हम सेंड करें तो प्रोडक्ट नॉट फाउंड आ रहा है। प्रोडक्ट मतलब कि एग्जीक्यूट हो रहा है, क्वेरी जनरेट हुआ है यहाँ पे, देख रहे हैं ना। और अगर हम यूजर को अब तो एक बार लॉगिन कर चुके हैं, तो यूजर को हम प्रोजेक्ट को रीरन करेंगे। अब हम यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं देंगे, तब देखते हैं क्या होता है।
तो हम ये रन हो चुका है और अब हम यहाँ से ये रिमूव कर दिए और ये रिमूव कर दिए। अब सेंड किए तो अनऑथराइज्ड आएगा, ठीक है। और जैसे हम यूजर आईडी पासवर्ड देंगे तो ये प्रिंसिपल क्या करेगा, हमारा कंट्रोलर में आ जाएंगे। ये प्रिंसिपल हमारा क्या करेगा, जैसे हम जो भी यूजर आईडी और पासवर्ड से लॉगिन रहेंगे उसी का फेच कर लेगा यूजर नेम और यहाँ पे पास्ट कर देगा ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल का ये काम है बेसिकली, जो लॉगिन रहेगा। हम लोग कुछ और किसी और अकाउंट से रहेंगे, जैसे कि test at the rate Gmail dot com और वन टू थ्री, इससे हम लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे अगर हम देखें, प्रिंट करके दिखाएं तो इसको दिखेगा। हम दिखा रहे हैं S Y S sys out और प्रिंसिपल डॉट गेट, यही मेथड हम यहाँ पे भी लिख प्रिंट करेंगे। तो ये अब हम इसको रन करेंगे और फिर से तो यहाँ पे आपको कंसोल में साफ साफ दिखेगा कि अभी टेस्ट यूजर लॉगिन किया है, तो उसी का डिटेल्स सारा कुछ दिखाएगा हमारे पास। इसीलिए हम लोग प्रिंसिपल यहाँ पे यूज किए हैं। तो यहाँ से हम सेंड किए, यहाँ पे आए तो यहाँ पे आए आए रिक्वेस्ट प्रोडक्ट नॉट फाउंड और लाइन नंबर ट्वेंटी नाइन में कुछ नहीं आया क्या? Principal dot get name system dot out dot print L N return करने से पहले किए हैं, add to cart D T O. तो यहाँ पे तो हमें मिल नहीं रहा है, तो इसको एक काम करें स्ट्रिंग में ले लें क्या। हम्म, या नहीं, अब जब बोले हैं तो करके ही दिखाते हैं। स्ट्रिंग और फिर ईमेल, अब फिर प्रिंसिपल डॉट गेट नेम और फिर ये ईमेल को प्रिंट मार दो। लेकिन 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 इससे पहले तब ना होगा, ये तो रिक्वेस्ट आ जा रहा है फिर रिटर्न कर नहीं पा रहा है। अब करेगा, ठीक है। अब हमारा सक्सेसफुली यहाँ पे हम आएंगे, रिक्वेस्ट मारेंगे, हमारा स्क्रीन में दिखेगा टेस्ट डॉट, ये लॉगिन किया है। हम यहाँ पे आईडी चेंज करेंगे C C at the rate G mail dot com और फिर यहाँ पे हम सी एच वन टू थ्री करेंगे और फिर लॉगिन करेंगे। तो ये दिखेगा सी एच बाबू अभी लॉगिन किए हैं। तो यहाँ से ये क्लियरली पता चल रहा है सर आपको। तो बस अब हमारे पास प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है तो हम पहले प्रोडक्ट ऐड करेंगे। तो प्रोडक्ट ऐड करने के लिए हम एक रिक्वेस्ट क्रिएट करेंगे और रिक्वेस्ट का नाम एक्चुअली हमने बोला था ना कि हमारे सारा कुछ डिलीट हो चुका था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे प्रोडक्ट ऐड, ठीक है। और हमारा प्रोडक्ट ऐड का मेथड हमारा पोस्ट मेथड है और लोकल होस्ट ही चलेगा यहाँ पे हमारा, तो यही लोकल होस्ट रहेगा। और फिर ऐड टू प्रोडक्ट यहाँ पे जाएंगे हम और यहाँ पे हम जाएंगे प्रोडक्ट वाले कंट्रोलर पे, प्रोडक्ट वाले कंट्रोलर पे और प्रो स्लैश स्लैश प्रोडक्ट, तो हम यहाँ पे ये हट के स्लैश प्रोडक्ट हो जाएगा और ये यूआरएल है हमारा, तो इसको भी कॉपी कर लेंगे, तो स्लैश ये भी कॉपी कर लिए, ठीक है। तो ये दोनों हमारा कॉपी हो चुका है। अब हम करेंगे क्या, कैटेगरी आईडी। तो देख लेते हैं हमारा डेटाबेस में कैटेगरीज है क्या नहीं है। तो कैटेगरीज नहीं है तो यहाँ से हम कैटेगरीज क्रिएट कर लेंगे, O B I L E mobile, और हम आएंगे यहाँ पे कैटेगरी ऐड कर देंगे मोबाइल। अब हम यहाँ कैटेगरी आईडी वन और यहाँ बॉडी में जाएंगे और यहाँ बाइनरी रो डेटा में जाएंगे, जेसन में जाएंगे और हम प्रोडक्ट पहले भी कहीं ऐड कर रहे थे वैसे ही हम प्रोडक्ट ऐड कर देंगे इसमें, directly create product by categories, जो कि इतना सारा फील्ड है, यही फील्ड हम यहाँ से कॉपी करेंगे और अपने वाले में यहाँ आके पेस्ट कर देंगे। तो आपको दिख रहा होगा अब, अब यहाँ से रिक्वेस्ट हम सेंड करेंगे, प्रोडक्ट हमारा क्रिएट होकर आ गया सक्सेसफुली। अब यही प्रोडक्ट को हम ऐड करेंगे। यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी हमें मिला है चार, यही चार नंबर प्रोडक्ट को हम ऐड करेंगे कितना क्वांटिटी में, तो ये ऐड कर लेंगे। तो पाँच सौ इंटरनल सर्वर एरर आया है, देखते हैं इंटरनल सर्वर एरर क्या है। एरर आना भी चाहिए क्योंकि बहुत लंबा कोडिंग था ये। तो यहाँ पे model dot card get null, जो यहाँ पे कार्ड मॉडल डॉट कार्ड, तो यहाँ पे कार्ड वाला क्लास जो है उसमें नल आ जा रहा है। इसको कार्ड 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 कार्ड, ये कार्ड, ये कार्ड में किसी का कार्ड ही नहीं है, नल आ जा रहा है। तो यहाँ से प्रॉब्लम है, हम प्रॉब्लम समझ चुके हैं। अब प्रॉब्लम को हम ट्राई करेंगे सॉल्व करने का। अब हम आ गए यहाँ पे सर्विसेज पे आ गए, कहाँ गया हमारा ये सर्विसेज है और कार्ड सर्विसेज है। तो हम कार्ड कहाँ पे कार्ड फैच कर रहे हैं, ठीक है, तो वो देख लेते हैं। हम यूज कर रहे होंगे फाइंड यहाँ पे कर लेंगे, दिस डॉट कार्ड ऐसा कुछ। यहाँ पे हम कार्ड डायरेक्ट यहीं खाली यूज कर रहे हैं कार्ड, फिर तो कार्ड रेपोजिटरी और कहीं हम यूज ही नहीं कर रहे हैं, जो कि एरर दे रहा है। Get card, get card items कहीं यूज कर रहे हैं, and get card, get items, items यहाँ पे क्यों सर्च कर रहा है भाई, यहाँ पे करना, हाँ यहाँ पे सर्च कर रहे हैं हम कार्ड डॉट गेट आइटम्स। तो यहाँ पे कार्ड नल मिल रहा है इसको, तो मिलेगा भाई, क्यों नहीं मिलेगा नल, नल है तो नल ही मिलेगा ना। तो ये जो हम यहाँ फैच कर रहे हैं ना, इसको हम कंट्रोल एक्स करेंगे और यहाँ फैच करेंगे शायद, नहीं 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 नहीं, तो यहाँ पे हमारा कुछ तो एरर है, इसको हम वेरीफाई करते हैं। तो बेसिकली हमारा यहाँ पे एरर है, हम एक कार्ड का यहाँ रेफरेंस बनाया है और इस कार्ड रेफरेंस में गेट कार्ड कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद फिर हम ये कार्ड वन यूज कर लिए हैं, तो ये हम नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, और हम यहाँ पे कार्ड ही यूज करेंगे सिर्फ। अब पेस्ट है, अब एप्लीकेशन को हम रीरन करेंगे, उसके बाद देखते हैं क्या एरर आता है। अगर एरर आता है तो फिर सॉल्व करेंगे। तो आगे हम पोस्टमैन में रिक्वेस्ट को हम सेंड किए, इंटरनल सर्वर एरर आया। अब फिर हम एरर देखने के लिए ऊपर गए और एरर में अब हमारे पास कुछ दूसरा एरर है, एटॉमिक, हाँ थोड़ा सा, तो ये सब एरर आते रहेंगे, थोड़ा थोड़ा मिस्टेक हुआ होगा कहीं पे। तो can not invoke Java dot LAN boolean value because the return return value Java dot atomic reference dot get null, तो ये वैल्यू नल दे रहा है, ठीक है। तो इसको हमको ट्रू करना होगा या फॉल्स करना होगा पहले। यहाँ पे भी हमारा मिस्टेक है, हमें यहाँ वैल्यू फॉल्स सेट करना होगा, बाय डिफॉल्ट फॉल्स नहीं होता है इसका। तो कहीं कहीं पे थोड़ा थोड़ा मिस्टेक है, तो सुधारेंगे, फिर रन करेंगे, फिर सुधारेंगे, यही तो प्रोग्रामिंग है बच्चों।
तो आ गए हम यहाँ पे, फिर अब नेक्स्ट पे क्लिक किए, अभी भी इंटरनल सर्वर एरर है। अब हम फिर ऊपर आएंगे, अब देखेंगे अब एरर किस चीज़ में है। तो अब एरर बहुत ज़्यादा ही मिल रहा है हम लोग को, राइट। और ये एरर भयानक एरर है, एरर क्या can not add और update a child, child row foreign key e commerce dot constant, जो कि ये फॉरेन की है, इसको अपडेट नहीं कर पा रहा रेफरेंस को। तो इसको देखते हैं। तो अगर आपको इस टाइप का एरर देखने को मिलता है तो कैसे सॉल्व करोगे आप, ठीक है। ये, ये मैंने कुछ बहुत भयानक ही पॉइंट मिस्टेक किया है, तो ऐसा ये कैसे सॉल्व करोगे पहले मैं ये बता देता हूँ। तो सबसे पहले आप आ जाओ, अपना कौन सा बोल रहा है कि चाइल्ड क्लास अपडेट वगैरह नहीं कर सकता है, ये कार्ड आइटम्स बोल रहा है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको थोड़ा सा ध्यान देना है। तो हम कार्ड वाले में आ जाएंगे, ये कार्ड आइटम्स क्या है, चाइल्ड क्लास है, फॉरेन क्लास है, और कार्ड आइटम्स वाले में आ जाएंगे, जो कि हम कार्ड आइटम्स कहाँ बना रहे हैं, तो आप देखोगे यहाँ पे हम कार्ड आइटम्स को यूज कर रहे हैं, यहाँ बना रहे हैं, यहाँ पे ये दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको कुछ प्रॉपर्टी यूज करना होगा कि चाइल्ड क्लास या फॉरेन क्लास जो भी है इसको अपडेट कर पाए, इस मतलब कि कार्ड को भी अपडेट कर पाए, इसको भी अपडेट कर पाए। तो उसके लिए मैनेज्ड बाय, पहले मैप्ड बाय लिख देंगे, जो कि मैप्ड रहेगा, मैप्ड बाय कार्ड, जो कि ये वाला कार्ड रहेगा, कार्ड आइटम में जो कार्ड होगा उससे ये मैप्ड हो जाए। यहाँ पे ये जो कार्ड दिख रहा है इस कार्ड से ये मैप्ड हो जाए, मतलब इससे मैनेज्ड होगा, ठीक है। जब हम ये कार्ड बना लेंगे, ये कार्ड बना लेंगे तो ये भी कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा जो कैस्केडिंग टाइप, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसी से ये काम हो रहा है, कैस्केडिंग और कैस्केडिंग टाइप हम यहाँ क्या कर दे डॉट ऑल, मतलब सब तरह से ये कर सकता है, अपडेट हो जाएगा ये, ठीक है। बस इतना सा प्रॉपर्टी हमको लगाना है और रीरन करना है। हो सके अभी भी एरर आए तो हम कोशिश कर रहे हैं कि एरर को ज़्यादा से ज़्यादा दिखाया जाए, ताकि कहीं भी एरर आए तो आप भी सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम सेंड किए तो अब हमारे पास कार्ड आइटम जीरो जीरो सब कुछ आ रहा है, ठीक है, नल आ रहा है। तो ये सब सारा कुछ हम देख लेंगे हमारे पास क्या क्या आ रहा है, मतलब क्रिएट हो रहा है सही से ना। बस प्रॉब्लम किसके लिए था, उसी के लिए था। तो कार्ड आइटम जीरो आ रहा है और आइटम्स में ये card item quantity price, price आ रहा है, सिर्फ हमारा प्राइस सही आ रहा है, ठीक है। और क्वांटिटी भी ऐड किए थे टेन, वो टेन क्वांटिटी भी आ रहा है, ठीक है। और card D T O null, card product D T O null, ये सब नल आ रहा है। तो ये सब हम देख लेंगे, कोई बड़ा चीज़ नहीं है।
और बात रहा यहाँ पे ये, तो ये कैस्केडिंग हम दिए जिसके वजह से अब काम कर पा रहा है। और एक और प्रॉपर्टी है उसको भी दे देते हैं, अगर नहीं, नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और फेंस और फेंस रिमूवल जब डिलीट कर रहे होंगे तब थोड़ा सा दिक्कत होगा, तो उस टाइम पे हम ऑर्फन रिमूवल को कर देंगे ये। और फिर हम, अब हम चेक करेंगे जो फाइनल होगा वो, ठीक है। तो अब हम आ गए, हम्म, तो अब हम आ गए, फिर, फिर से हम इसी कार्ड को गेट करेंगे ऐसे करके, फिर सेंड करेंगे तो कुछ इतना दिखा रहा है। और हाँ, अगर हम कार्ड में देखें, कार्ड आइटम में देखें वैल्यूज, तो वैल्यूज हमारा proper card ID, card item ID zero, और ये ज़ीरो क्यों दे रहा है, और ये, ये कार्ड, कार्ड आईडी मतलब कार्ड क्रिएट नहीं हुआ है क्या, कार्ड आइटम और कार्ड आइटम्स, ये कार्ड आईडी वगैरह भी क्रिएट नहीं हुआ है इसका सही से। और कार्ड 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 कार्ड, ये कार्ड तो क्रिएट हो गया होगा, आ, कार्ड आईडी ज़ीरो ही क्रिएट हुआ है इसका, इसीलिए दे रहा है ज़ीरो, ठीक है। कार्ड आईडी ज़ीरो से ही स्टार्ट किया है इसी वजह से। और यूज़र आईडी का वन का है तो वन का ही दिखा रहा है, और कार्ड आईडी ज़ीरो, और इसके बीच में ऐड टू कार्ड वार्ड हो चुका है सारा कुछ। तो card item ID zero, quantity इतना, प्राइस इतना, card DTO null, product DTO null, तो ये आ रहा होगा हमारा आइटम से। तो ये हमारा डीटीओ हम चेक कर लेंगे इसका। तो इसका हम एक काम करते हैं ना, इसका सेपरेट हम वीडियो ही बना देते हैं अलग से कि कैसे काम कर रहा है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं गाइज, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हम ये एरर को सॉल्व कर पा रहे हैं, क्योंकि वीडियो का लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबा हो चुका है। यहाँ पे कौन सा यूज़र, या फिर एक हम काम करते हैं, एक दूसरा यूज़र से दूसरा यूज़र को लॉगिन करते हैं हम, ठीक है। तो आगे हम, अ, हेडर या ऑथेंटिकेशन में और दूसरा यूज़र हम यहाँ पे इसको हम यूज़र को कर देते हैं टेस्ट, और फिर इसको वन टू थ्री, इस वन टू थ्री इसको लॉगिन करते हैं, और इंटरनल सर्वर एरर आ रहा है। तो ये सब एरर हम देखेंगे सुनेंगे। डुप्लीकेट एंट्री फॉर ज़ीरो, तो ये बार बार खुद ज़ीरो ही ले रहा है, तो ये ज़ीरो कहाँ से ले रहा है, तो एक बार हम ज़रा पोस्टमैन में देख लें। तो बॉडी हमारा ये प्रोडक्ट आईडी फोर है, ठीक है।
तो डुप्लीकेट एंट्री जीरो, तो हमारा यहाँ पे टेबल में ही एरर होगा। सॉल्व भी कर देते हैं क्या, टेबल में एरर होगा तो सर्विस, सर्विस में एरर होगा, टेबल में नहीं। तो ये कैटेगरी सर्विस को खोल रहे हैं, कार्ड सर्विस, तो ये जो कि हमारा कौन एरर दे रहा है, कार्ड, कार्ड डॉट प्राइमरी, तो कार्ड को जीरो बार बार सेट किया जा रहा है इसमें। तो यहाँ पे हम देखें तो जीरो ये कार्ड को सेट किया है भाई साहब, ये जीरो कार्ड आईडी को सेट कर रहा है। एक बार कार्ड वाला टेबल को भी हम ओपन कर लेते हैं। तो कार्ड यहाँ पे आईडी किए हैं और अरे भाई हमको यहाँ जनरेशन भी बताना पड़ेगा ना कि कार्ड है तो जनरेशन स्ट्रेटेजी, तो छोटा-छोटा मिस्टेक हो रहा है यहाँ मेरे पे। Generation, generated value, generated value, और फिर यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा strategy, strategy generation identity, generation identities, अब सही होगा। इसकी वजह से जीरो साइन कर दे रहा था, लेकिन अभी भी कार्ड वाला तो सही हो जाएगा, लेकिन आइटम वाला पे प्रॉब्लम होगा। तो अब किए, अब यहाँ पे हम रिक्वेस्ट सेंड किए हैं, अब भी इंटरनल सर्वर एरर आ रहा है, जो कि क्या है, field card ID does not have default value. इसको डिफॉल्ट वैल्यू भी चाहिए क्या? अब ये डिलीट भी नहीं होगा हमारा। अगर हम ऐसे करके सेव करना चाहें तो सेव भी नहीं लेगा रेफरेंस की वजह से। हम्म, और सेव। तो एक्चुअली जो हमारा ये हुआ ना, वो टेबल ही पूरा ड्रॉप करना पड़ेगा। जो ये बन चुका है एक बार, तो उसके लिए टेबल भी ड्रॉप नहीं होगा, तो हमको डेटाबेस ही पूरा ड्रॉप करना पड़ेगा। तो हम आते हैं और इस प्रोजेक्ट को, डेटाबेस को पूरा यहाँ से आके ड्रॉप करते हैं। एक बार ड्रॉप्ड, सारा ड्रॉप्ड हो चुका है। अब फिर न्यू स्कीमा से हम प्रोजेक्ट भी बना लेंगे। तो यहाँ पे हम जाएंगे create new schema, application dot property file में जाएंगे। हमारा ये फोल्डर के नाम से डेटाबेस काम कर रहा है। तो यहाँ पे आए, और ये ऐसे करके अप्लाई पे क्लिक किए और चेंज पे क्लिक किए और फिनिश्ड पे क्लिक कर दिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, प्रोजेक्ट को अपना रीरन करेंगे, सारा टेबल का प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगा अब। तो अब सारा उसे क्वेरी हम लोग को फिर से लिखेगा ये, ठीक है। एग्जीक्यूट हो चुका है। अब हम आगे यहाँ पे पहले यूजर एक क्रिएट करेंगे जो कि, सी एच के नाम से है, अनऑथराइज दे रहा है, यहाँ पे यूजर भी क्रिएट नहीं कर सकते, तो इसको हमको खोलना पड़ेगा पहले। तो स्लाइस यूजर इसको ओपन कर देते हैं। तो सिक्योरिटी पे आएंगे, कॉन्फ़िग पे आएंगे, यहाँ पे सिक्योरिटी दिख रहा होगा, इस सिक्योरिटी पे आके इस यूजर को हम ओपन कर लेंगे और फिर काम करेंगे। तो अब हम यहाँ पे ये करेंगे, हमारा एक यूजर क्रिएट हो चुका है, इस यूजर से हम लॉगिन करेंगे। अब हम क्या कर रहे थे, प्रोडक्ट को पहले ऐड भी करना होगा, तो प्रोडक्ट को ऐड कर देते हैं। ऑथराइज दे रहा है तो ऑथेंटिकेशन में आएंगे और बेसिक ऑथेंटिकेशन होगा कहीं पे ये, और अभी हम सिर्फ सी एच वाला की है ना, तो सी एच सी एच कर लेते हैं, सी एच ये अब हम करेंगे प्रोडक्ट हमारा क्रिएट, कैटेगरीज नॉट फाउंड। तो मैनुअली अभी हम लोग कैटेगरीज क्रिएट किए थे, तो यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं और हमारा एक कैटेगरीज टेबल दिख रहा होगा, इसमें हम जाएंगे और मैनुअली एक कैटेगरी हम क्रिएट कर लेंगे एम ओ मोबाइल फिर से, और अप्लाई कर देंगे और हमारा फिनिश्ड कर देंगे। तो कैटेगरीज हमारा क्रिएट हो चुका है और वन नाम से। अब इसमें हम दे देंगे तो हमारा एक प्रोडक्ट क्रिएट हो चुका है। ये प्रोडक्ट क्या है, लाइव है, स्टॉक में नहीं है क्या? हम्म, स्टॉक में नहीं है, फॉल्स है। तो एक और प्रोडक्ट क्रिएट करेंगे जो स्टॉक में होगा हमारा, ठीक है। तो अब हम आ जाएंगे प्रोडक्ट क्रिएट करने के लिए बॉडी में और एक और प्रोडक्ट क्रिएट करेंगे जो कि ट्रू होगा, ठीक है। और प्रोडक्ट का नाम थोड़ा सा चेंज कर देंगे बस, और प्रोडक्ट क्रिएट कर देंगे जो कि प्रोडक्ट का आईडी तीन है। अब इस तीन वाले प्रोडक्ट को हम ऐड करेंगे इस वाले यूजर का कार्ड में, जो कि ऐसे करके करेंगे तो जा रहा है और बेसी मेरा लो हो चुका है बैटरी। और यहाँ पे सी एस सी सी और सी एच ऐसे करके हम कर लेंगे। और यहाँ पे सेंड रिक्वेस्ट पे करेंगे तो ऑथराइज अभी भी आ रहा है। तो इससे पहले मैं यूज़र जो क्रिएट करे थे ऑथेंटिकेशन में क्या डाले थे, यूज़र नहीं, ये प्रोडक्ट जब क्रिएट करते थे तो ऑथेंटिकेशन में क्या डाले थे, बेसिक ऑथ सी सी। तो बेसिक ऑथेंटिकेशन ठीक तो है, C C C H one two three five two three. अब हम यहाँ पे देखेंगे तो हमारा जीरो से ही स्टार्ट हो रहा है। अगर फिर देंगे तो फिर भी card item zero, card ID one से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन कार्ड आइटम जीरो से स्टार्ट हो रहा है। अब बाकी ये जो है देख लेंगे तो कार्ड आइटम में भी हम लोग प्रॉपर्टी नहीं लगाए होंगे, इसी वजह से आ रहा है। तो आ जाइए मॉडल में, कार्ड आइटम में, कार्ड आइटम आईडी होगा, इसमें जनरेशन टाइप में हम नहीं लगाए हैं वैल्यू जो कि जिसकी वजह से दे रहा है एरर। तो अभी हम यहाँ पे लगाए थे, इसी वैल्यू को कॉपी करेंगे, फिर से टेबल को ड्रॉप करेंगे सारा प्रॉपर्टी रिफेक्ट करने के लिए। अब हो चुका ये काम नहीं करेगा, टेबल ड्रॉप डेटाबेस को ड्रॉप करना पड़ेगा। तो चलिए आते हैं यहाँ से, फिर डेटाबेस को ड्रॉप करते हैं, ड्रॉप स्कीमा ड्रॉप, अब फिर, अ, क्रिएट स्कीमा। तो इस वाले स्कीमा को हम फिर से डिलीट कर चुके हैं। अब फिर से हमको स्कीमा चाहिए तो इस यहाँ पे हम कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे आएंगे पेस्ट कर लेंगे, फिर स्कीमा को हम क्रिएट कर लेंगे और फिर अप्लाई कर लेंगे, फिर फिनिश कर लेंगे। जब भी आपका कभी भी प्रॉपर्टी हम नया ऐड करते हैं तो हमको ऐसा ही करना पड़ता है, नहीं तो प्रॉपर्टी पुराना ही एग्जिस्ट कर कर रहेगा हमारे पास और हम परेशान हो रहेंगे। तो कभी भी आप कर रहे होंगे तो आप ध्यान रखिएगा इस बात को। उसके बाद फिर हम आ जाएंगे क्रिएट यूज़र में। यूज़र को सेम हम बिना ऑथेंटिकेशन लगाए यूज़र क्रिएट कर लेंगे, क्योंकि हम एक्सेस दे, दे चुके हैं वहाँ से सिक्योरिटी से। और फिर यूज़र क्रिएट करने के बाद एक हम लोग प्रोडक्ट क्रिएट कर लेंगे, जिसमें से पासवर्ड वासवर्ड सब कैटेगरीज नहीं मिल रहा है, जो कैटेगरीज आईडी इस कैटेगरीज नहीं मिल रहा है, पोस्ट नहीं मिलेगा हमको। कैटेगरीज मैनुअल क्रिएट करते हैं हम लोग, इसके लिए एपीआई नहीं बनाए हैं। तो ये कैटेगरीज क्रिएट कर लेंगे हम वन और मोबाइल। कितने अच्छे से हम लोग काम कर पा रहे हैं यहाँ पे। अगर कैटेगरीज नहीं मिला है तो हमें एक अच्छे से एक्सेप्शन दे रहा है, मैसेज दे रहा है, ठीक है। कैटेगरीज मिल चुका, अब प्रोडक्ट भी क्रिएट हो चुका है।
जो कि प्रोडक्ट थ्रू है। ठीक, अब हम क्या करेंगे, आगे आ जाएंगे अपना ऐड टू कार्ड में और यही वाले प्रोडक्ट को हम बॉडी में प्रोडक्ट थ्री का आईडी वाले और प्रोडक्ट का आईडी हम देख लें, क्या प्रोडक्ट का आईडी टू है, पहले प्रोडक्ट आईडी थ्री देंगे तो हम आपको अपना प्रोडक्ट फाउंड खुद, खुद दे देगा ये, और टू अब देंगे हम तो प्रोडक्ट फाइंड कर लिया, जो कि अब कार्ड आईडी भी वन से चालू हो रहा है और आइटम आईडी भी वन से चालू हो रहा है, क्वांटिटी टेन है, प्राइस भी सही दे रहा है। अब कार्ड डीटीओ नल दे रहा है और ये नल दे रहा है, तो ये दोनों देख लेते हैं। तो हमारे पास दो चीज़ नल आ रहा है, जो कि कार्ड डीटीओ और प्रोडक्ट डीटीओ नल आ रहा है। तो ये देख लेते हैं नल कैसे आ रहा है हम लोग पास, जो कि यूजर तो सक्सेसफुली हम रिटर्न कर पा रहे हैं, यहाँ पे यूजर आ जा रहा है। तो कार्ड डीटीओ नल आने का वजह क्या हो सकता है, तो हम आएंगे यहाँ पे और अपना कौन सा है आइटम डीटीओ, हाँ आइटम डीटीओ के अंदर हम लिए होंगे, तो आइटम डीटीओ के अंदर जो डीटीओ है वो चेक करेंगे। तो आइटम डीटीओ कहाँ मिल पाएगा हमें, आइटम डीटीओ पेलोड पे मिल पाएगा हमें, जो कि ये है हमारा क्लास को क्रिएट नहीं ओपन करना है, और ये है हमारा प्रोडक्ट डीटीओ और ये है कार्ड डीटीओ, जो इसका गेटर सेटर एक बार हम देख लेंगे अच्छे से। गेटर्स एंड सेटर तो बना हुआ है लेकिन वहीं से डेटा नहीं आ रहा है, मतलब कि लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट वहीं से नहीं आ रहा है। कहाँ से, वहीं से ये जो है कार्ड डीटीओ, तो उसको कार्ड डीटीओ में कन्वर्ट करके रिटर्न करना होगा। हम्म। तो गाइज अभी हम लोग यहीं पे छोड़ते हैं, उसके बाद हमारे पास देखिएगा टेबल में सारा कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये हम जब गेट वाला जब बनाएंगे ना तो उस समय हम लोग चेक कर पाएंगे कि क्यों नहीं आ रहा है। अभी भी चेक कर सकते हैं लेकिन अभी नहीं चेक कर रहे हैं हम, हम अभी इतना ही में छोड़ रहे हैं, फिर हम ज़रूर चेक करेंगे।
करने के लिए एक मेथड बना लेंगे यहाँ पे जिससे हम कार्ड को गेट पर पाएँ। तो create method, create M E T H H O D method for getting card, कार्ड। तो यहाँ पे हम लोग मेथड बनाएंगे और उस मेथड में हम लोग चेक करेंगे कि एरर क्यों आ रहा था और कैसे आ रहा था। तो यहाँ पे मेथड बनाने के लिए आपको पता है हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, ये पब्लिक लिखते हैं और यहाँ पे रिस्पॉन्स एंटिटी लिखेंगे। रिस, रिस कैप्स लॉक क्यों हो जा रहा है, रिस, रिस्पॉन्स एंटिटी, और इस रिस्पॉन्स एंटिटी में हमारा जो होगा C A R T card, C A R T card D T O होगा और इस मेथड का नाम रहेगा गेट ऑल कार्ड कार्ड। और इस मेथड में बेसिकली हमको किसका कार्ड चाहिए तो वो स्पेसिफाई कर देंगे। यहाँ रिटर्न में अभी नल लिख देते हैं और हमको सिर्फ चाहिए जो यूजर लॉगिन है या उसी का कार्ड मिल चाहिए ना, सारा उसी का कार्ड चाहिए। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, कुछ करेंगे इसमें हम लोग ऐसा जिसमें कि जो यूजर लॉगिन होगा उसी का, जैसे कि हम वहाँ प्रिंसिपल यूज करते हैं इसी तरह से यहाँ पे भी हम लोग प्रिंसिपल सेम ही यूज करेंगे, जो कि ये वाला वैल्यू प्रिंसिपल जो करंट यूजर को दिखाता है, जो करंट यूजर लॉगिन रहेगा उसी का ईमेल आईडी यहाँ पे आएगा हमारे पास। और ये ठीक है, उसी का ऑल कार्ड दिखाएंगे जो यूजर हमारे पास लॉगिन रहेगा। उसके बाद फिर यहाँ पास हमारे पास मेथड नहीं मिलेगा तो हम आ जाएंगे कार्ड सर्विस पे और यहाँ पे हमको मेथड बनाना होगा कार्ड सर्विस पे, जो कि हमारा मेथड बिल्डिंग हो रहा है तो होने देते हैं। तो हमारे पास यहाँ पास मिलेगा मेथड पब्लिक और फिर return type card D T O get, get card C A R T card, ठीक है, गेट कार्ड ऑल, ऐसा एक मेथड यहाँ पे मिलेगा जो कि हमारे पास क्या ले रहा होगा, स्ट्रिंग ले रहा होगा, S T R I S T R I N G string A R G, string A R G नहीं, स्ट्रिंग ईमेल, ईमेल, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया। और बेसिकली अभी हम रिटर्न में इनिशियलाइज कर देंगे क्या, नल। तो ये यहाँ पे कुछ एरर है तो उस एरर को हम देख लेते हैं। रिटर्न का स्पेलिंग में एरर है तो रिटर्न का स्पेलिंग सुधार लेते हैं, R E T U R N, और हमारा एरर सॉल्व हो गया। और फिर हम आ जाएंगे कंट्रोलर में अगेन, और फिर हम यहाँ देखेंगे कि हम जो वहाँ मेथड बनाए हैं उस मेथड को हम कॉल कर लेंगे, this dot card service dot get all, get all card string, और यहाँ पे हमें पास कर देंगे principal principal dot get name हम ये पास करेंगे। यहाँ पे कंट्रोल वन प्रेस करेंगे और यहाँ पे हम गेट ऑल कार्ड ले लेंगे और हमें यहाँ पे गेट ऑल कार्ड मिल जाएगा। ठीक है, इस गेट ऑल कार्ड को हम रिटर्न कर देंगे न्यू रिस्पॉन्स एंटिटी, रिस्पॉन्स एंटिटी। और इस नया रिस्पॉन्स एंटिटी में बेसिकली हम क्या करेंगे, हम्म, यहाँ पे हम कार्ड डीटीओ लिखेंगे, कार्ड डीटीओ, और यहाँ पे हम जो रिटर्न कर रहे हैं फर्स्ट पैरामीटर में गेट ऑल कार्ड और सेकेंड पैरामीटर्स में H T T P status, H T T P dot status accepted. बस इतना, इतना सा बेसिक करना है हमें। और यहाँ पे इसका यूआरएल बना देंगे डायरेक्ट गेट मैपिंग, और बस हम हमारा कंट्रोलर गेट रेडी हो चुका है। अब आ जाएंगे, हमें कंट्रोलर में कुछ लिखने का जरूरत नहीं है, हमारा कंट्रोलर रेडी हो चुका है। अगर एरर आता है तो हम लोग कुछ चेंजेस करेंगे, बट आना तो नहीं चाहिए। तो कार्ड सर्विस हो गया, और फिर हमारे पास यहाँ कार्ड सर्विस, तो हमारे पास ईमेल भी पहुँच रहा होगा यहाँ पर। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे वो देख लेते हैं। तो पहले हम यूजर फाइंड कर लेंगे। तो आपको पता होगा हाँ, पहले फर्स्ट फाइंड यूजर। तो यूजर फाइंड करने के लिए हमारे पास एक ऑटो वायर करके रखे हैं जो कि ये होगा, और फिर फाइंड बाय ईमेल से एक आपको यूजर मिल जाएगा जिसमें हम ईमेल पास कर देंगे। अगर नहीं मिलता है तो और एल्स थ्रो, जो कि हम यहाँ थ्रो कर देंगे एक लैम्डा एक्सप्रेशन देके और लैम्डा फंक्शन देके, जो कि new resource not found exception, और इसके अंदर हम स्पेसिफाई कर देंगे user not F O U N D found, that's it. अब यूजर हमें अगर उसका मिल जाता है तो बेसिकली हम यूजर को एक नया वेरिएबल में रख लेंगे। उसके लिए control plus control plus one click करेंगे और यहाँ पे हमको यूजर मिल जाएगा, और इस यूजर को हम ऐसे करके एक वेरिएबल यूजर टाइप का वेरिएबल में रख लेंगे। उसके बाद जब हमें यूजर मिल जाएगा तो हम भी दूसरा चीज़ कार्ड फाइंड करेंगे, फाइंड सी ए आर टी कार्ड। तो कार्ड फाइंड करने के लिए भाई आपको है this dot card repo dot find, और फाइंड हम फाइंड बाय यूजर।
जो यूजर का होगा उसी को हम निकालेंगे, फाइंड बाय यूजर, और हम यहाँ पे यूजर पास कर देंगे। और अगर नहीं मिलता है तो डॉट और एल्स थ्रो, और यहाँ पे lambda expression same new resource not found, resource not, resource not found exception, there is no, no card, बस दैट्स इट। तो यहाँ पे कार्ड हमें मिल जाएगा और उस कार्ड में हम इनिशियलाइज कर लेंगे एक card, C R T card. Basically इतना ही सा काम है हमारे पास। और फिर कार्ड मिल जाएगा, हम इसको रिटर्न कर लेंगे, R E T U R N return this dot, uh, model mapper dot map और कार्ड, और यहाँ पे हम C R T card D T O dot class semicolon, और बस हमारा बन चुका है यहाँ पे फंक्शन। हम आ जाएंगे, एरर कहीं दिख रहा है हमको यहाँ पे, तो एरर कहाँ है, ये सर्विस में एरर दिख रहा है, मतलब यहाँ पे एरर है कहीं। अच्छा रिटर्न यहाँ है ना, तो इस पे हमको ये लिखना होगा, ये रिटर्न हम हटा देंगे, एरर भी हट जाएगा। और आएंगे हम मेन क्लास में, राइट क्लिक करेंगे, रन एज पे क्लिक करेंगे Spring Boot पे, और हमारा रन हो जाएगा। और हम आ जाएंगे पोस्टमैन ओपन कर लेंगे, पोस्टमैन, और हमारा पोस्टमैन कुछ ओपन हो रहा होगा। हम्म, पोस्टमैन ओपन हो चुका है। एक हम फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे, राइट ऐड फोल्डर, जिसमें हम लिख देंगे यहाँ पे कार्ड सर्विसेज कार्ड। फोल्डर को रीनेम कर देते हैं, तो ये रीनेम कर देंगे यहाँ पे सी ए आर टी कार्ड। और इस कार्ट में आपका क्या-क्या था, ऐड टू कार्ट इसके अंदर चल जाएगा, और फिर ऐड प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट करेगा फाइंड ऑल डिलीट और ऐड यूजर। तो अब हम एक यूजर भी कर लेंगे क्रिएट। तो इसके पहले हम इसके अंदर आके एक रिक्वेस्ट क्रिएट कर लेते हैं, जिस रिक्वेस्ट का नाम रहेगा आपका गेट ऑल cart C A R T. इसमें हमारा लोकल होस्ट ही चलेगा, लोकल होस्ट 9191 नहीं, नाइन वन नहीं, नाइन नाइन थ्री फोर पोर्ट में चल रहा है, डॉट स्लैश यही हमारा यूआरएल है। यूआरएल को हम यहाँ से हिट करेंगे तो अनऑथराइज आएगा, अनऑथराइज आना भी चाहिए है, आ जाएंगे यहाँ पे और बेसिक ऑथ लगाएंगे और अब हमारे पास अनऑथराइज नहीं आएगा, कार्ड आएगा और कार्ड का अमाउंट आएगा और ये दोनों नल आ रहा है। तो बेसिकली हम करना ये चाह रहे हैं, ये हम ये कॉपी करेंगे और ये कोई भी क्रोम में जाएंगे और यहाँ जाके पेस्ट करेंगे, एक फॉर्म खुल जाएगा। इस फॉर्म में हमारा जो ईमेल है वही ईमेल को फिल करेंगे, C C H at the rate Gmail dot com और यहाँ पे हमारा C H one two three, C H one two three और साइन इन कर देंगे। हमारे पास तो आ रहा है लेकिन हम्म, यहाँ पे card item, card total price और यहाँ पे भी हमारा नल आ रहा है और प्रोडक्ट डीटीओ में भी नल आ रहा है, तो हमारे पास वैल्यू ही नहीं आ रहा है। हमको लग रहा था कि वो वाला हो रहा है लेकिन वैसा कुछ हो नहीं। तो चलिए चेक करते हैं कहाँ से नल आ रहा है। गेट मेथड इसलिए हम बना लिए हैं क्योंकि बार-बार हमें, अ, इनिशियलाइज करने में प्रॉब्लम नहीं हो, इसी वजह से। तो जैसे हमने चेंज किया यहाँ पे, जिससे कि ये नाम देख रहे हैं आप, तो नाम शायद सिमिलर मैच कर जा रहा होगा कुछ। हाँ, जो कि कार्ड डीटीओ था उसको मैंने कार्ड यहाँ पे कर दिया और हमारे पास नल क्या आ रहा था, कार्ड डीटीओ ही नल आ रहा था। अगर हम यहाँ आके चेक करें तो हाँ, ये कार्ड डीटीओ नल आ रहा था। तो इस कार्ड डीटीओ को हम जैसे चेंज किए वैसे हमारे पास जेसन फास्ट फोर का एरर आ गया। तो एट द रेट जेसन हम इग्नोर लगाएंगे, जेसन इग्नोर, और अब हम रन करके ट्राई करेंगे तो यहाँ पे वो वैल्यू ही इग्नोर हो गया है कार्ड डीटीओ का, वो वैल्यू ही नहीं मिल पा रहा है हमें। तो एक्चुअली हम करें क्या जिससे कि हमारा एरर सॉल्व हो जाए। जेसन इग्नोर लगाने के बाद ये हमारा प्रॉब्लम ये हो जा रहा है कि वो हमारे कार्ड डीटीओ में मिल ही नहीं पा रहा है। और ऐसे हम रन करें तो जेसन इग्नोर मिल जा रहा है। और यहाँ पे हम आए और यहाँ पे भी एक बार और हिट करें तो card item one, card item one, card item one वाला पूरा रिपीटेड हो रहा है सिर्फ। आप डेटा देख रहे होंगे। और फिर वैसा कुछ तो रिपीट ही सिर्फ हो रहा है बार बार। Card ID, card ID, card ID, एक ही चीज़ रिपीट हो रहा है, जो कि कौन सा रिपीट हो रहा है, card item, card ID 1, ये क्वांटिटी, टोटल प्राइस, फिर से यहीं से कार्ड, कार्ड आईडी 1 और ये तो कार्ड में क्यों चेंज करें, हमारा तो कार्ड तो आ ही है, बेसिक सा बात है, हमारे पास यहाँ पे कार्ड तो आ ही रहा है ना, तो इसमें तो हमें चेंजेस करने को जरूरत ही नहीं है, कंट्रोल अलर्ट करते जाते हैं। हमारा जो चीज़ नहीं आ रहा है वो चीज़ है, जो चीज़ नहीं आ रहा है वो चीज़ है हमारा ये, ये कार्ड डीटीओ, कार्ड डीटीओ नहीं आ रहा है, सही वही नहीं आ रहा था, सही चेंज कर रहे थे हम लोग। कार्ड आइटम के अंदर कार्ड डीटीओ है वो नहीं आ रहा है, तो कार्ड आइटम के अंदर हैं हम लोग, कार्ड आइटम के अंदर कार्ड डीटीओ ये ही नहीं आ रहा है। तो एक्चुअली हम जाएंगे मॉडल क्लास में, ठीक है, जिसमें से कार्ड और कार्ड आइटम ओपन कर लेंगे, और कार्ड आइटम में यहाँ पे कार्ड, यहाँ पे हमें क्या करना होगा, कुछ तो करना पड़ेगा। यहाँ पे हम यहीं पे कुछ करेंगे जो कि, तो हम एक बार देखते हैं यहाँ पे जेसन इग्नोर लिख के, जेसन इग्नोर, ठीक है, ऐसे करके लिखते हैं, और यहाँ पे हमारा जेसन इग्नोर हो जाएगा, ठीक है। इग्नोर नहीं लिखते हैं यहाँ पे, इग्नोर लिखने से ये पूरा ही इग्नोर ही कर देता है वैल्यू को ही, तो जेसन इग्नोर वाला हटाते हैं और ये हम कार्ड में आते हैं और यहाँ पे हमको प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम यहाँ पे करेंगे क्या, at the rate JSON reference, JSON reference, JSON, JSON back reference, और यहाँ पे हमारा कार्ड आइटम है, और कार्ड यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, यहाँ पे आके हमारे पास ये आ जाएंगे हम आइटम में, और यहाँ पे हम लिख देंगे at the rate JSON, JSON back reference था वहाँ लिखे थे, यहाँ जेसन रेफरेंस लिख देंगे, जेसन मैनेज रेफरेंस। ये हो चुका है हमारा क्लियर। अब भी, भी रन करेंगे तो हमको यहाँ भी चेंज करना होगा, यहाँ पे हमको कार्ड मिलेगा वहाँ पे, क्योंकि कार्ड का वैल्यू नहीं आता, कार्ड ही रिटर्न करेंगे, और ये दोनों आके हम यहाँ पे चेंज करेंगे।
और फिर जाएंगे सेव कर देंगे, एरर हट जाएगा। फिर जाएंगे गेटर एंड सेटर क्रिएट कर लेंगे सेलेक्ट ऑल करके। अब प्रोग्राम को रन करते हैं तो शायद मे भी एक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अब हम आ गए यहाँ पे और सेंड पे क्लिक किए तो कुछ हो सके जेसन बैक ही वाला ही यहाँ पे रिक्वेस्ट आ जा रहा है हमारे पास। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे card item, card item DTO, यहाँ पे जब तक हमारा सॉल्व नहीं होगा हम कुछ ऐसा ही करते रहेंगे और बताते रहेंगे। तो अभी भी हमको ऐसा ही जेसन वाला ही मिल रहा है यहाँ पे। तो एक काम करते हैं, हम जेसन इग्नोर ही यूज कर देंगे हम डायरेक्ट। हेलो और बेसिकली हम एरर फाइंड कर चुके हैं और आप लोगों को बता रहे हैं कि एरर क्या है। तो हम कार्ड आइटम डीटीओ में आ जाएंगे और जो हम प्रोडक्ट यहाँ पे लिखे थे, यहाँ पे प्रोडक्ट डीटीओ लिखे थे, तो इसको हम रिमूव कर देंगे। जैसे कि हम ये प्रोडक्ट डीटीओ लिखे थे ऐसे करके, तो यहाँ पे हमारा दो एरर दिख रहा था, दिखेगा, तो ये भी दोनों एरर को हम हटा देंगे और फिर से गेटर सेटर जनरेट कर लेंगे। ये डीटीओ हटा के, हमको डीटीओ नहीं चाहिए, ठीक है। और ये हम देख रहे थे ये कार्ड आईडी वाला, हमें तो कार्ड आईडी मिल ही रहा था, हम्म, कहाँ गया ये, ये कार्ड आईडी हमें तो यहाँ पे रिस्पॉन्स में मिल ही रहा था, लेकिन हम बार-बार कार्ड आईडी यूज कर लेते, मतलब कि बार-बार कार्ड आईडी ही रिपीट हो जा रहा था, इसके वजह से हम इसको, तो हमारा अब, अब अगर चेक करें तो सारा कुछ ठीक आ रहा है, हम चेक करके देख चुके हैं। अब रिक्वेस्ट को हम सेंड करेंगे और तो हमारा सारा रिक्वेस्ट आ रहा है एकदम बेस्ट। कार्ड आईडी वन आ रहा है, कार्ड आईडी में आइटम आईडी इसका वन है, क्वांटिटी टेन है, प्राइस इतना है। और एक बार प्राइस हम वेरीफाई करना चाहेंगे जो प्रोडक्ट आईडी दे रहे हैं वो, तो बॉडी में इस पे तो आईडी हम लोग दे नहीं रहे हैं, तो प्रोडक्ट कौन सा है उससे हम प्राइस आईडी को कैलकुलेट कर लेंगे। तो यहाँ पे प्रोडक्ट भी हमको आ रहा होगा, जो कि प्रोडक्ट नहीं आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है प्रोडक्ट, जो कि प्रोडक्ट स्टॉक है ट्वेंटी और प्रोडक्ट का प्राइस है ये आपका फाइव एट, तो हम यहाँ टेन तो ज़्यादा आ जा रहा है, ज़्यादा आ जा रहा है कैलकुलेटर। तो मान लेते हैं हम हमारे पास एक प्राइस इस क्वांटिटी का, एक क्वांटिटी का प्राइस कितना है फाइव एटी वन, और हमें कितना क्वांटिटी चाहिए तो इंटू टेन ही क्वांटिटी ले रहे हैं ना हम लोग, तो पाँच हज़ार आना चाहिए था प्राइस।
तो इसे प्राइस में मिस्टेक है जो कि 11,000 प्राइस सेट हो जा रहा है, जो कि 5,000 होना चाहिए था लगभग। तो 10 क्वांटिटी ही ब्रॉड कर रहा है ना ये, तो ये यहाँ पे फिक्स करना होगा हमें। अब बाकी सारा कुछ ठीक है ए टू जेड। तो ये थोड़ा सा लॉजिक का इशू होगा, ये हम लोग ठीक कर रहे हैं अभी, अभी जस्ट ठीक कर लेंगे। तो वापस से आ जाएंगे, वापस से आ जाएंगे हम अपना कार्ड सर्विसेज में, जो कि ये सर्विस है। और ये प्राइस हम कहाँ फाइंड आउट कर रहे थे, इसका हम प्राइस कैलकुलेट कर रहे थे, कुछ जगह था जहाँ यहाँ पे टोटल प्राइस को हम एसनाइज कर दे रहे थे और प्राइस हमारा ये था। तो product price into get product quantity, अच्छा 20 से इंटू हो जा रहा होगा ये प्रोडक्ट का क्वांटिटी हम गेट कर ले रहे हैं ना, ये तो हमें नहीं चाहिए ना, ये क्वांटिटी गेट नहीं चाहिए हमें क्वांटिटी। हाँ एक बार 20 से कैलकुलेट करके देखते हैं, कैलकुलेट 581 इंटू 20, 11, एकदम एग्जैक्टली एग्जैक्टली वही हो रहा है। तो हम बेसिकली यहाँ पे हमारे पास एक क्वांटिटी मिल रहा है, इस वाला क्वांटिटी से इंटू कर देंगे एंड प्रॉपर सारा कुछ सही होगा अगले बार से। तो हमें ये इतना ताम झाम नहीं रखना है, इसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे और ये कर देंगे। तो अब हम बिल्कुल सही। तो गाइड्स हम लोग सारा कुछ कंप्लीट कर चुके हैं, कार्ड को ऐड कर रहे हैं और कार्ड को गेट कर रहे हैं, ठीक है। तो हम दो एपीआई भी बना चुके हैं, अब तीसरा एपीआई भी मैं बताऊंगा बहुत जल्द। तो अब यहाँ पे हम आके देखें, अभी अभी भी गेट करेंगे तो टेबल में सेट हो चुका होगा, तो वही आएगा जो हमारा प्राइस आ रहा था। लेकिन हम जैसे ही नया ऐड टू नया कर लेते हैं यहाँ पे और हम ऐड करते हैं और अब प्राइस देखेंगे तो टोटल प्राइस आ रहा है 588, जो कि हम लोग कैलकुलेट भी कर लेंगे। ट्वेंट टेन क्वांटिटी है और एक सिंगल का 588 है, तो एक जीरो हो जाएगा बस। तो बेसिकली हमारा सारा एरर फाइंड हो चुका है और हमने बहुत मेहनत से, बहुत ये परिश्रम से फाइनली बना चुका है। तो गाइज मैं चाहूँगा कि हमारा वीडियो को आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें और मोटिवेट करें हमारे को कि हम लगभग कंप्लीट कर पाएँ। और हम अगर एक हम ज़्यादा खुशखबरी न्यूज़ देना चाहें तो हम लोग का बैकएंड 80% कवर हो चुका है। इसी तरह से अब ऑर्डर यहाँ कार्ड पे जाएगा, फिर ऑर्डर हम क्रिएट कर लेंगे उसका, और फिर ऑर्डर क्रिएट करेंगे तो बैकएंड हमारा ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद जस्ट हमारा इमेज बचेगा, इमेज अपलोड करने वाला। और सिक्योरिटी में हम बेसिक सिक्योरिटी ही रहने देंगे या जे डब्ल्यू टी ऑथेंटिकेशन से भी डाल सकते हैं, तो वो आप लोग के डिमांड के ऊपर पता चलता है कि जे डब्ल्यू टी सिक्योरिटी डालना है या ऐसा ही रहना है। अगर आप जे डब्ल्यू टी सिक्योरिटी को रेफर करते हैं तो इस हमारे वीडियो में कमेंट करें कि सर जे डब्ल्यू डी ही टोकन यूज करें, तो हम ज़रूर से ज़रूर जे डब्ल्यू टोकन ही यूज करेंगे, अदरवाइज हम बेसिक टोकन में ही छोड़ के आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है गाइज, तो आप लोग को रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप मैसेज कमेंट करें तो ही हम करेंगे J W D token. Thank you guys.